तो उर्जा सर्व्यापी उर्जा है हर चीज में उर्जा है हर चीज जो की जिसको हम कहते हैं जागरत अवस्ता में यह का चाहिए वो स्टोन है हमें लगता है स्टोन में तो जान नहीं होती है पर ऐसा नहीं है हर वस्तु में हर कर्ण में एक कॉंशियसनेस है कॉंशियसनेस आ आपने सुना होगा रिशी मुनी, पत्थरों से बात कर सकते थे, या पेर पॉदों से बात कर सकते थे, जानवरों से बात कर सकते थे, तो हर चीज को आप अपने पॉजिटिव एमोशन से कनेक्ट कर सकते हो, हर चीज में एक जान होती है, हम लोग अपने घरों से प्यार करते ह सब लोग अपने घरों से प्यार करते हैं ना तो हमें घर भी लगता है तो हर चीज एक से भरी हुई है इस ब्रहमाण में कुछ भी मृत नहीं है वह इसलिए कि आपने देखा हुआ कि हर चीज छोटे-छोटे सब्सक्राइब करें अपने अपने एक इंटेलिजेंस है एक एक आटम बहुत ही माइनियूट होता है पर उस एक आटम को भी अपना बैलन्स बनाना पता है और वो जागरे तवस्ता में है तो हम अपनी थौट्स और इमोशन्स इसके बारे में पूरा हम पूरा महीना चर्चा करते रहेंगे थौट्स और इमोशन्स कैसे काम करते हैं वो उन्जात रूप कैसे ले लेते हैं और और वो कैसे influence करते हैं हमारा environment, हमारे आसपास के लोग और चीजों को भी वो influence करते हैं तो यह था history of Reiki, अब हम आते हैं principles of Reiki, तो डॉक्टर उसुई जो थे उन्होंने कुछ principles Reiki के बनाए तो एक उन्होंने principle जो Reiki का बनाया है, वो था just for today, आज के लिए मैं क्रोध नहीं करूँगा तो उन्होंने यह principle इसलिए बनाए कि जब आप क्रोध करते हैं, तो क्रोध आपके शरीर में विनाश रूप ले लेता है, आपकी body में आपको तंग करता है क्रोध से ऐसे हार्मोन्स पैदा होते हैं जो आपके रिदैगती को impact करते हैं, आपके heart, heart को, lungs को, body के organs को impact करते हैं उनमें एक negative उर्जा इकटी होने लगती है, क्योंकि जब हम क्रोध करते हैं, तो हमारी सांस, हमारे brain patterns, हमारे neurons में toxic energy इकटी होने लगती है अरी अब दूसरे principle पर आऊंगी मैं और वो connected है, तो anger just for today I will not be angry तो आपने देखा होगा जब anger, जब आप गुसा होते हो, तो आपकी घर की vibration बेगर जाती है, आपने क्रोध करा, जिस व्यक्ति पे क्रोध करा, वो परिशान हो गिया वो परिशान हुआ, वो गुसा होके आगे किसी और पर गुसा करा, उसका गुसा कहीं और गया, आपने शायद एक कहानी शायद सुनी होगी, नहीं तो मैं एक कहानी सुनाती हूँ कि एक जो था, बॉस था वो अपने जो उसका इंप्लॉई था, उसको गुसा आया, उसने तो बिचारा एंपलॉई था तो माली को वो क्या बोले तो कुछ नहीं बोला बट अंदर यंदर उबलता रहा अब उसको अंदर यंदर गुसा आ जब घर में गया तो इरिटेड़ था गुसा था तो उसने अपना गुसा निगाला प्री किस पर निकाला होगा बीवी पर उसन उसने पीटा अपने बच्चों को तो मैं आपके लिप्स को रीट कर सकती हूं तो आप लिप से भी बोल सकते हैं उसने पिटा ही लगा अपने बच्चे पर बच्चे को क्यों पीटा अब बच्चा गया पार्क में बच्चे को अरा था गुसा तो बच्चे ने क्या किया वहीं से जा रहा था, morning walk के लिए जा रहा होगा, तो कुते ने किसको काटा, बॉस को, तो ये एक cycle पूरी, पूरा आप देखो, कितने साथे लोग involved हो गए, एक गुसे की cycle के अंदर, तो इसको कहते हैं, what goes around, comes around, तो जैसा आप करोगे, वैसा आप भरोगे, आपने गुसा करा, आपने एक, अपने employee को बुरी तरह से डाग दिया, वो लोट के किसके उपर आया, उस व्यक्ति को आया, उसको टांके लगाने पड़ गए, और कुछ दिन घर पे रहा होगा, उसका financial नुक्सान हुआ होगा, बहु सारा नुक्सान हुआगा, तो ये पूरी cycle गुसे की, अग आप करते हैं, तो जैसा आप करोगे, वैसा भुक्त होगे, तो अगर हमें गुसा आ रहा है, हमें अगर इरिटेशन हो रही है, और हमने एक किसी एक कमजोर इंसान पे अपना गुसा निकाल दिया, तो वो कही ना कहीं लोट कर सोयम के पास आता है, तो ये principle बहुत सकते हैं, सब लोग फॉलव करेंगे, इसको अवेर्नेस मे लाइं, ये तो आपको अवेर्नेस, चागरत होना है, क्यूंकि हम उन्काशिएसली जाते हैं, वैसे वैसे हो जाते हैं, वैसे हो जाते हैं, आवेर्नेस, रहते है कि हम नाज़ में प्रमिस लीया थ, July idiot, का क्रौभ इसको हम नहीं करें तो आज के दिन हमने क्रोध नहीं करना इसको एक जागरित अवस्ता में प्रैक्टिस करना है अवेरनेस के साथ यह नहीं कि इस दो घंटे के बाद क्योंकि कर मैं पूछूंगी किसने प्रैक्टिस करा इसको पूरा दिन इमानदारी से इसलिए नहीं कि इसलिए जा रही हूं क्योंकि यह आपकी लाइफ पे इंपैक्ट करता है, आपका थौर्स और इमोशन का इंफूइंस पूरे ब्रह्मान पे आता है, यह जो ब्रह्मान है अभी मैंने बात करी थी उर्जा से बनी हुई है, सर्व व्यापी उर्जा, तो इस ब्रह्मान में एक वाइब्रेशन होती है, तो पूरा प्रह्मान को हम ला देते हैं, तो दूसरे प्रिंसिपल पे आते हैं, जस्ट फॉर टुड़े, आइविल नॉट वरी, तो मैं नोट्स के बार में बात करे थी, तो अभी जो है, चा करे थे चिंदा शुरू हो गई, नोट्स मिलेगी या तो जब आप वरी करते हैं, जब आप चिंदा शुरू कर देते हैं, जब आप फ्यूटर में चले गए, जब आप कह रहे हैं कि फ्यूटर में ये मिलेगा या नहीं, रेकी काम करेगी या नहीं, घर पे आज का खाना में ठीक से बना पाऊंगी या नहीं, तो आप वरी करने लगते हूँ, तो जो future होता है, वो कभी नहीं आता, future never comes, तो वरी जो है, चिंता-चिता समान है, आपने सुना हुआ है, प्लीज नौट करें head को, कि मुझे पता चल जाएगा कि आपको पता है, चिंता-चिता समान है, तो क्या करे हो, आप वरी करके, चिंता करके, मेरे उसका करियर बनाएगा या नहीं, वो पास होगा या नहीं, उसको पैसा मिलेगा या नहीं, बहु के साथ बनेगी या नहीं, तो पती को आगे इंक्रिमेंट होगा या नहीं, बुडापे में क्या होगा, बुडापे में कोई हमारे साथ रहेगा या नहीं, बीमारी तो नहीं लग जाएगी तो यह सब thoughts क्या हैं यह सब चिंता है तो चिंता जब आप करते हो तो आप present tense में नहीं रहते हो present moment में आप नहीं रहते हो चिंता करने से आप अपने शरीर का नुपसान करते हो तो just for today I will not worry तो आप लोग कौण कुल मैं तूड़ा sharing लेना चाहूंगा कि आप लोग जो है कौन कुन Kya क्या क्या चिंता किस चीज की चिंता लगे रहती है तो अब लोग share करेंगे चिंता invasivity की किसकी चिंता है आप लोग को सुनाली जी बोलिये वैसे आपने जो बताया ना वही डेईली रूटीन के अमारी चिंता होती है बच्चों के बारे में और निंग के बारे में फिस घर में कुछ प्रॉब्लेम नहों इसके बारे में यह सब चिंता रोज लगी रहती है तो अभी हेल्थ की भी चिंता होती है तो अभी हमने क्या सीखा है चिंता नहीं करने है तो आज के लिए हमने क्या करना है आज के दिन चिंता नहीं करने है चिंता चिंता समान है आज के दिन हमें अवेर रहके करना है कि हमारा कुछ कोई कुछ नहीं बिगाड सकता ऐसे अवेर रहके स नमस्ते शूती जी बच्चों का फ्यूचर एड्मिशन्स या जैसे मेरा बेटा तेंथ में है तो मुझे उसी की चिंता है वह वह पढ़ रहा है या नहीं क्योंकि अभी ऑनलाइन क्लासे से एक्जाटली समझ में नहीं आ रहा है कि वह पढ़ रहा है तो क्या पोजिशन वाँ है और फिर आगे उसका फिउचर कैसे रहेगा एड्मिशन्स कैसे होंगे इसे भी आएंगे तो अभी आमने बात करे कि चंता नहीं करनी तो हमें रहना है तो क्या करना है हमने शुती जी चिंता करनी है नाई आज के लिए मैं कि आज में कुछ नहीं चंटी तक हां तो तो इसको हम एक positive तरीके से डालेंगे कि आज के लिए मैं प्रसन रहोंगी, आज के लिए मैं relaxed रहोंगी, आज के लिए लिख ली जेस के लिए, तो हम लोग आज के लिए मुझे relaxed रहना है. अगर consider करो कि आज आप relaxed रहोगे, तो आप कैसे कितना काम कर पाओगे अपने जीवन में? शायद जो भी काम चिंता करते करते जो छोड़ देते वो extra काम सारे ढूनके निकालेगे. Absolutely, absolutely. तो क्योंकि आपके चिंता से कुछ आप अच्छा कर पा रहे हैं अपने बच्चे के लिए? तो आपने आगे चिंता बेटे को दे दी, बेटा चिंता किसको देगा, दोस्तों को दे सकता है. तो हम चिंता फैला रहे हैं, एक्च्छी में जो थौट्स हम सोचते हैं, वो हम उन्हें ट्रांस्मिट करेगा रहे हैं, और वो प्रेशर शायद आप हस्बेंड को भी देती होंगी, कहां-कहां देते हो वो चिंता बच्चे, अपने चिंता खुद तो आप परेशान होई, और आगे उसको ट्रांस्फर कर दिया, तो ये वाइबरेशन देखें कि ये वाइबरेशन जो है चिंता की एक वाइबरेशन है, एक अपने एनरजी, एक वेव हमने शुरू कर दी, एक तो हम शांती की बात करते हैं, दूसरी तरह हम चिंता की बात करते हैं, तेरा फ्यूच अगर तुने पढ़ा ही नहीं करी और क्या यह सच है नहीं मैम उतना प्रेशर नहीं है बस इतना काहा है कि पिटा गर करेगा तो तुझे भूट फाइदा रहेगा अगर नहीं करेगा तो देना आइक आंट अलसो हल्प तेरी मेनत तुझे कामाईगी उतना भी नेगेटिव ल जाती है तो जो प्रेशर हम देते हैं वह आपने देखो कि प्रेशर को कर कितनी ज्यादा सीती मारता है कि अटे जाता है और नुकसान हो जाता है तो जो प्रेशर आप ले रहे हो कि इसकी फ्यूचर का अभी आने वाले टाइम में मैं बात करूंगी पॉजिटिव बचसे को कि प्रेशर ना देखी क्या गरोगो आज उसके लिए अच्छा अचा जाना बनाओगे उसको एप्रिशेट करोगे आज की लिए आप सब का हमआब किसको को अपने कॉपी पेंसल में लिखिये आप किस चीज के लिए वरी करती है आप přिस चीज के लेकिने कंवे च सब लोग लिख रहे हैं में को दिखाई नहीं देरें सब लोग लिखते हुए यह मैं लिख रहे हैं कि आपका कौन कौन सा एडिया जिसके वार में आप वरेड हैं और दोग शॉफ्टे यह नहीं होगा नहीं होगा मेरेज्ट ए वीदियो परीजो लिखित कोकिला जी मलिका जी अंजली जी अच्छे लगते हैं तो आप लोगं से कनेक करके हमें अच्छा ही लगेगा वी आदोiyim 1702 अपना री नेम करके अपना एक्ट्र наст नेम लिख के आजयेत को आप लोग लिख्ये की यह वरी आपु लोग करते हैं और इसका इंपक्ड क्या है वरी करने का इसका म valorर इसक इंपक्ड डिलाइफ जब आप बच्चे को, क्योंकि हम जो चिंता करते हैं, उसका हमें इंपक्ट नहीं दिखता, उसका असर नहीं दिखता हमें, तो क्या जिन लोगों को हम अपनी चिंता दे रहे हैं, हम अपना डर, हम अपनी वरी दे रहे हैं, उनके उपर इंपक्ट पढ़ रहा है, क्योंकि आ पर जब मैं वरी करती थी अपनी मदर की हेल्थ के लिए, तो मैं उन पर शाउट करती थी, कि नहीं, तुम अपना ध्यान नहीं देती हो, तुम वर्क आउट नहीं करती हो, और वो बिचारी नर्वस हो जाती थी, और परिशान हो जाती थी, तो मैंने अपनी चिंता, क्योंकि म बात करना बंद करते दीती, वो मुझे अवोइट करती थी, तो ऐसी ही आपकी जो बच्चा है, वो आपको अवोइट करेगा, जहां आप जादा उनको अपनी चिंता उन पे निकालोगे, तो कहां कहां आपकी रिलेशन्शिप पे आपकी चिंता इंपक्त कर दी है, इस चीज क आप से चुपाना शुरूर कर देते हैं, वो आपको जूट बोल देंगे कि हमने तो पढ़ाई कर ली है, क्योंकि आप उन्हें बार-बार कर रहे हो, तो कुछ लोग शेयर करना चाहेंगे कि आपकी चिंता का असर आपकी रिलेशन्शिप पे कहां कहां पढ़ रहा है, ऑथ अपनी लाइफ में अपने रिलेशन्शिप को ट्रांस्फॉर्म कर पाएं, तो यह मेरी कमिट्मेंट है, तो कोई शेयर करना चाहेगा कि आपकी चिंता से आप कहां इपक्त दाले हूं, जैसे जब मैं चिंता करके अपने नाम बताएं, हलो, हाँ नमस्ते मैं, मैं शूरूत कर रही हूं, जी, जी, जब मैं ऐसे चिंता करके अपने हस्वेंट को बोलती हूं, तो कभी-कभी अगर वो ठीक है, वो संभालिये तो ओके, लेकिन अगर वो किसी और बात पे चिंतित होते हैं, और जिसमें अगर मेरी बयात आड़ हो जाए, तो फिर वोई बच्चों को ब लेकिन, as a parent, हमें भी लगता है, क्योंकि बच्चे क्या है थोड़े अपने रूटीन से अभी जैसे online है बोलके, ढूल जाते हैं, और हो क्या करते हैं, लाप्टॉप में काम करते करते, गेम्स खिलने लग जाएंगे, चैट करने लग जाएंगे, वीडियो देखने लग जा जाते हैं, इसलिए हम लोग बार-बार बोलके, उनको रियलाइस कराने की कोशिश करते हैं, यह 10th है, आपका future है, इसलिए आपको पढ़ना है, वो बात तो ठीक है, बट वरी की बात करी हूँ मैं, कि जो आप कर रहे हैं, वो तो आप ठीक करे हो, बर आप चिंता से, देखि से, इसलिएो हम जाना है करी जाना, पडिस की क्यशक से कारण या कश होता है, तो हम ज़रूर उनको डाच लगाते हैं, तो किदी बार भूलते हैं, थे सब्सक्तितने की बार है वितां लृ इंप परेक्शानाया का चिंता में हुए तो आप लगा सकती हो, बट तो आप लग तो चिंता को आप रिप्लेस करिए विद एक्षन क्या ले रहे हो अपनी हैंट के लिए तो चिंता में डूपे होए आप एक्षेट जी जी तो आप चिंता मेंक्षेट करना है मक्त्तु केटे और आप चिंता से बिक्ति करनी है तो हम एक्षण की तरफ आप बड़ेगा जीवन में क्या आपको action लेने चाहिए ताकि आप स्वस्त रहें तभी तो आपकी चंता दूर होगी चंता से तो आपको health नी मिलने वाली है Am I right? चंता से तो आपका बच्चा पढ़ने नी वाला है तो आप लोग क्या actions ले सकते हैं कि बच्चा पढ़े तो आप action लेने वाले हो आज क्लास के बाद कि आपकी health अच्छी हो और मैं सब लोगों से बात कर रहे हूँ ये सिर्फ एक से बात नहीं कर रहे हूँ क्योंकि जहां हम चिंता करते हैं हम action नहीं ले रहे होतें जीवन में क्योंकि हमारा और यही एक ओर्जा है उर्जा का ये बहुत बड़ा खेल है क्योंकि जो वरी की उर्जा है वरी चिंता की जो उर्जा है वो हमारा फोकुस हो गया कि ये काम नहीं होगा मेरी health क्या होगी रादर देन मैं अपनी health के लिए क्या कर सकती हूँ तो आपका फोकस बिमारी पे है आपका फोकस health की तरफ नहीं है इस चीज़ को आपको समझना होगा इसको ये ज्यान की तरफ नहीं लेंगे इसमें आप अपने thinking process को जड़ा चलाएंगे कि मैं अपना life में वरी कर रही हूँ या मैं action ले रही हूँ उस चीज़ problem बतूर करने के लिए did you get it आपको मिला मैं क्या कह रही हूँ यस मेरा ठीक है जैलसी जी आप क्या कहना चाहती थी यस मैम actually यह जो चींटा की बात हो रही है ना तो जो चींटा anxiety से ही मुझे आज से चे मैने पहले सुगर आया है अभी नॉर्मल आ रहा है सुगर और थाइरोड दोनों है थाइरोड मुझे चार साथ से और सुगर लास्ट सिक्स मुंट से जादा तो मैंने लोगडाउन में सब योग और सब करके मैंने कंट्रोल कर लिया है तो चींटा से बहुत है अब कि अधिया और आपने जैसे बोला ना रिलेशन्शिप तो मेरा चींटा का जो है सबजेक्ट वो ही है रिलेशन्शिप मेरा भी एक विग पहले ही डाइवाज हुआ तो वो मैं बहुत इसमें डिप डाउन डिप्रेशन में चले तो डैल्सी जी गए का मेरा रिजन यही है कि मुझे में से बहार रहा है तो डैल्सी जी देखिए अब आपका फोकस कहा है कि डाइवोर्स हो गया मैं के लिए रहे राइट और आप क्या चाहते हो अचिन्टा है क्या होगा, क्या होगा, मेरा भी आगे क्या होगा, I am 35 years old, तो यह सब worries होती है, सब बोलते हैं कि अभी life अकेले नहीं निकलती, कोई ना कोई तो होना ही चाहिए life में, वो सब बोलते हैं, तो हम हमारे दिमाग में चीज़ता है, हाँ, तो एक यह बहुत अच्छा जो चला हुआ है हमारी, socially as human beings, कि सब वरी, सब डराते हैं, actually हम एक दूसरे को डराने का काम करते हैं, कि क्या होगा, तुम अकेले रह गए हो, तुम पढ़ाई नहीं करे हो, क्या होगा, होगा, होना तो वही है, जो मनजूरे खुदा होगा, एक दिन सबने जाना ही है, लेकिन डरा डरा के जीवन क्यों जीना है, एक दूसरे को डराने का हम काम कर रहे हैं, बलतब एक डर और वरी की energy हम दे रहे हैं, तो वह energy से बचना चाहिए, अब डेलसी जी अपने जीवन में देखिए कि आपको action, अगर आप चाहते हो कि मैं जीवन में divorce होके चुका है, और मैंने जीवन में वरी नहीं करना, मैंने खुश रहना है, और मैंने अपने लिए जीवन साथी ढूडना है, तो आपका जो focus of mind ह वह कहां होना चाहिए, डेलसी जी, येस मैं, focus कहां होना चाहिए, अभी तो मैं मेरे करियर में focus करी हूँ, actually I am doing job in Reliance Digital as a CRM manager, तो मेरा focus उसमें भी अभी ज्यादा हो गया, के department manager में बन गई हूँ, तो आगे उसमें बढ़ना है, और ताथ में ये भी कोई life partner, कोई अच्छा हो, तो वो life में होगा ही, भगवान सब अच्छा ही करेगा, लेकिन थोड़ा डर रहता है future का, कि कलत बंदा ना में जाए, तो हमें चिंता future के लिए लेगी हुई है, तो जब हमारे background में, हमारे mind में, चिंता से हम operate करें कि अरे एक बार मेरे सा जाए, तो life में क्या होगा, क्योंकि अब भी हम आगे चर्चा करेंगे कि जो हम सोचते हैं, जो हम emotions लेके बैठे होते हैं, वो body में बिमारी, आपने diabetes, देखिया हम कितने बड़े creator हैं, हमने diabetes भी create कर लिए अपने लिए, तो जब आप, कल हम कल के session में law of attraction पे ही करेंगे काम, कि कैसे हम अपी life को create कर रहे हैं, तो चिंता ना करने की जगे है, हमारा जो focus of mind है, कहा होना चाहिए, कि I will get a very good partner in life, मेरी जीवन जो है, बहुत अच्छा चलेगा, positive चलेगा, और मैं जो हूँ जिंदगी में बहुत अच्छा काम कर पाऊंगी, तो वहाँ पे उनी चाहिए energy, जी, rather than की, जो हो गया, ऐसा हो गया, देखो वरी जो होता है, इंसान जो है, past is past, future आने वाला है, past चला गया है, जिना हमें present moment में है, ना आप future में जी सकते हो, ना past में जी सकते हो, तो जो वरी है, वो हम past पे based, future में डाल देते हैं, पिछली बार ऐसा हुआ था, तो आगे भ past में रहे के, past की negativity को पकड़ के future create कर रहे हैं, कि मेरे साथ दुबारा गलत आगी ना मिल जाए, ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए, तो हम तो past में ही अटके हो है, पुरानी चीजों में ही अटके हो है, तो आगे future हमारा अच्छा नहीं होने वाला है, जब हम वरी करके आए व्यक्ति को देखेंगे, और पुराने चश्मे से यह देखेंगे अरे यह उस व्यक्ति के उपर suspicion रखेंगे, कि भया यह यह बंदा ठीक है या नहीं, इसको मैं एक magnifying glass से देखेंगे, कि इसमें यह कमी तो नहीं है, वो कमी तो नहीं है, तो वो relationship को आपको impact करेगा, rather than worry about the future, action ले, लोगों से मिले, आप 35-year-old है, अपने पाउं पे खड़ी है, और किसी का डर है, आपने डिवोर्स से आप निकल आयो हो ना, तो डर क्यों है कि दूसरा बंदा भी ऐसी मिलेगा, तो डर को छोड़ना पड़ेगा, वरी को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि वरी म अगर एक बार आपको अच्छा बंदा नहीं मिला तो दूसरी बार भी नहीं मिलेगा, तो उसकी जगह वरी को छोड़के creation की तरफ जाना पड़ेगा, कि हाँ, anything is possible, मैं जीवन में नया व्यक्ति create कर सकती हूं, मैं पड़ी लेखी हूं, अपने पाउं पे खड़ी हूं, किस अच्छा होगा, loving होगा, और मेरे को support करेगा, तो वरी को छोड़ना पर आप अज़ना पर आप अज़ना पर आप अब हम नेक्स्ट ले जो है पॉदिशन, लेक्स की, नीज की, काफ मुसल्स की, तो नेक्स पॉदिशन, लेक्स पे, काफ मुसल्स जिसे ये थाइज हैं हमारे थाइज, नीज, काफ मुसल्स, एंक्स, पांके सोल्स ठीक है ये पॉदिशन अपनी कर्वेजियंस के इसाब से आप करिए और फिर उसके बाद हम दोनों कंदे, ऐसी भी कर सकते कंदे, क्लियर हो रही है पॉदिशन, फिर बैख हाट चक्रा, दोनों हाथ पीछे बैख हाट चक्रा, मैं ये लेट के करना है या बैठ के, आप बता कर पाएं, I don't know, जिल लोगों ने योगा अगर रखा है, वो कुछ भी मुजीशन ले सकते हैं, बट जातर तो आप बैठ के ही कर पाएंगे, ये वली पॉदिशन, तो ये पॉदिशन आप, तो सब लोग तयार हैं, तो सब लोग, सब लोग बैठ जाएंगे, बैठ के ये हथाइज वाली पॉदिशन, आँखे बन रहेंगी, रेकी गॉर्ड्स और गाइट को कॉल करेंगे, ये है रेकी के देवी देवताप मौदूद रहें, हातों को रब करेंगे, दोनों हथाइज पे, आँखे बन, play बने, हमनाँ कि आँखे बनना, आँखे का क्यों आँखे करेंगे, बना देवी करेंगे, जोनो चत्ते दो म bathroom. लो अपलो जो तुुक तुक तुक एक बार में एक हाथ अठागे दोनों नीज, दोनों गुटने अजित कि उक दोनों जrit कि ऊत्यों कि आप गया जिए aucunगडे pajamas अ Cobb आप बजय को और झाल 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 पर झाल लुश झाल झाल जाल यहां कि अपने की गॉड़ दिन गाइड सा थैंक्स करना है अपना धनेवाद करना है हो घृट है अजह जृट अजा कह अजू सबस्क नृट है अजा करो ए लृट है अजने हो प्म क nä्ज। देखी गोड़ दन गाइज का दन्यवाद करके आप लोग को वापस आमा है कर दो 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 अपने वीडियो जान कर लीजे जो लोग शेयर पीज शेयर की कैसा रहा एक्सपीरियंस आपका आपको कुछ फ़रक नजराया रेकी वन और रेकी टुकी लिंग से सब को नीद आगी है सब रिलाक्स जो गएं काफी कोई भी बहार दी आना चाहता है मैं बहुत नीमद आ रही है अब रेकी करें के बहुत रिलाक्सेशन हो जाता है बहुत गहरे में आप चले जाते हैं तो दो तीन मिरत में ठीक हो जाएगा इलर्ट में साजेगी एक घंडे की देर रेकी जो है चार घंडे की नीम के परावर होती है आप पूरा दिन बहुत फ्रेश फ्री करेंगे तो अब आप दूसरों को भी हीलिंग दे सकते हैं टाच हीलिंग विस सिंबल्स कोई कोई कोश्चन पूछन पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं हामेनल जी बताईए मैं अपनी हांसा घंडे के दूसरोंने ना ऐदे इंक्रूड कर रहा था था तीनों सीमबर डाल गेलगा था अपने बहुतों से हिलिंक स्थाटि करना है होंशा जेशु ने आपको distant healing के लिए यूज करना है उससे अपनी healing नहीं करनी आप कर सकते हैं मनाई कुछ में यह दे कुछ symbols कुछ नुकसान नहीं करते बट लेकिन जबूरत नहीं है आपने अगर यूज करा है तो कुछ गलत तो नहीं करा तो अगर करा तो कुछ एक्स्ट्रा कर लिया गलत नहीं है यूज करते हैं मैं मैं भी इतने सालों से कर रही हूं 15 साल से तो हम लोग जो करते थे ना वह से की पहले करते और चोकुरे बाद में करते हैं पहले वो हूंसा जेशोने जो डिस्टंस होता है फिर से की और फिर चोकुरे करते है तो वो ऐसी आदत पड़ गई है यह निक डिसन्ट मैटर अगर आपको वह ठीक लगता आप वह भी कर सकते हूं रेकी वह जो सिंबल्स हैं कुछ उनका नेगिटिव एफेक्ट नहीं होता बट लेकिन जेनरली चोकुरे और से की ही राइट तरीका है एक एनरजी को बढ़ा रहे हैं और से की मेंटर और एमोशनल हीलिंग कर रहे हैं अगर आप होंशाजेशन एन यूज करते हैं कौन सा सिंबल देखे चोकुरे होता है एनरजी बढ़ाने के लिए तो इसमें पहले बट जो मैं यूज करती हूँ आप ट्रीशनली चोकुरे और से की उसकरती हूँ अगर आपने आपके लिए उचोकुरे से की क्योंकि रेकी में कुछ गलत नहीं होता ना नेगिटिव एनरजी कुछ होती नहीं है तो जो भी आप करोगे अच्छा ही करोगे और आपका सिंब पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव रिजल्टी देगा चोकुरे और से की मुझे सबसे करेक्ट अपने अनुभव में सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन लगता है इसलिए मैं यूज करती हूँ तो पूछे और आज आपने तुछ वीलिंग देना है तो टर्च देने से पहले अपने हाथों पे चोकुरे सेवन चकरास पे चोकुरे अपने आपको प्रोटेक्शन करके फिर देना है दूसरों को और आपने कर चुके हो तो अपनी ऐलिंग करने पहले आज आप सब लोग 15 प्रॉब्लम एरिया किसी और के फैमिली मेंबर, दोस्त को हीलिंग कर केंगे याँ देखो रेकी मेख ग्रुप हीलिंग बहुत इंपोर्टन नहीं आपको बता रही हूँ जब हम दूसरों के बारे में सोचते हैं दूसरों का ध्यान देते हैं पहले जमाने में 40-50 साल पहले हम लोग बहुत connected होते थे, एक दूसर से मदद लेते थे और मदद देते थे, अब हम अपने अपने में बंद होते जा रहे हैं, अपने हमें पता ही नहीं होता रोज पर रोज में कौन रहता है, कोई जिन्दा है, कोई मर्गी है, कितने जादा हम unconscious होते जा रहे हैं, और पहले हर किसी को हर किसी की life के बारे में पता था, और एक community, कुछ भी होता था, एक दूसरे के लिए खड़े हो जाते थे, तो ये आपके ही काम आएगा, अगर अभी से आपने दिकोर्स के लिए, पंधा दिन भी नहीं बचे हैं, आप लोगों से connect होगे, घर में मुसीबते सब के आती हैं, कोई बिमारी, हाली, जिन लोगों से आप connect होगे, वो आपकी मदद करेंगे, तयार होगे, जिन का आप ध्यान रखेंगे, वो आपका ध्यान रखेंगे, अपने घर परिवार, इस दारों के beyond, क्योंकि इस समय में हमें फुरसत नही हैं दूसरों की, और जब हमें मुसीबत आती है, तब हो लोग याद आती है, तो उससे पहले अगर हम अच्छे relationship बना लेंगे, नए लोगों से connect होगे, तो वो भी हमारे लिए खड़े होगे, एक दूसरी का साथ देना आपकी काम आएगा, ये सब लोग आप जब भी कोर्स भी खतम हो जाए, तो मैं आप सब लोग से निवेदन करूँगी, आप टैट मेरे ये, ग्रूप हीलिंग में, ये ग्रूप आपका बहुत बड़ा strength बन गया, पावर बन गया, ये आपकी आर्मी है, समझिए ये आर्मी है, 30-32 लोगों की, अगर भगवान ना करे, हमारा को अपने कॉल कर दिया, ग्रूप खीलिंग दो, तो ऐसे वो निकाल देंगे, आई-सी उसे बिमारियों से, आप देखी चुकिए हो, 2020 में बिमारियों ने कितना तंग करा है, तो अपने को भी तो बिमारी आ सकती है ना, तो आप लोग प्लीज कनेक्ट होईए, ये मेरा यूएचादरिवेदverts ने, आपकी लिए, मैं आपके लिए खड़ी हूं, आपके लिए टायम दे रही हूं, आप अपने लिए खड़ी होईए, एक दूसरे के लिए खड़ी होईए, ये कम्यूटी बहुत इंपोर्टनिट है आपकी. कि अपनी कहानी को मैंने कहानी हो गी ना एक और एक 11 होते हैं नहीं किसी ने कहानी संहेजिये गढठर की एक मैंल शुनियो यह धैगा सुनाजी कहानी यह कहनी नहीं है एक किसको आती है कहानी सुनाइए अपने पास दस मिनट है सुनाइए ताकि लोग को पता चले कि एकता में कितनी विड़ी वो होती है व्रिंदर जी अवाज नहीं संगठन संगठन की ताकत आपने देखिया RSS की ताकत देखिये अपने संगठन बने देखा नहीं वर्डवाइड बताईए अपनें संगठन को बड़ा मद्बूद नाना या निए आदर भरत संस्थान के साथ मिलकर अपना योगा रेकी इन सब हेल्थ के लिए ये संगठन को बड़ा बनाईए आगे लोगों से शेयर करिए योगा के बारे में हेल्थ के बारे में उनकी हेल्थ का ध्यान दीजे तो अपने आप ही दिखिए जैसा हम देते ना वैसा लॉट के मिलता है अपने आपको मैं हमें या चक्र का या फिर पूरे वो बॉड़ी पार्ट कल दिखाया उसका किसी में से एक का ही करना है ना एक दिन में आपके बाद समय तो दोनों बार कर लीजे क्या दिख करते हैं आप रेकी दो बार कर सकते हैं दिन में तीन बार कर सकते हैं जब भी समय मिले खाली समय टीवी देखने के आगे करोना की और यह मर्डर और यह सब सुने से तो अच्छा है आप लिए कि के वीडियो देखिए जितना ही दूसरों की हीलिंग करिए कि अपने इंटरेस्ट से पढ़ रहा है उसको अभी इंटरेस्ट है स्टडी में और अभी तो बात यह है कि उसको अच्छा नहीं लगता है वो लिगता बिल्कुल नहीं है हम अभी आपन सिंबल्स करेंगे प्रैक्टिस करेंगे तो सिंबल्स और डर्टिंग भी आप दे सकते हैं डिस्टंस फिलिंग कर सकते हैं अचेशित को कई नर्म अब का हिंदी का मतलब नहीं शक्ति पात्य। जैसे हम लोग कोई मंतर के साथ हिलीं करते होते हैं न तो इसमें हम के अपने मन ही मन में मंत्रा चैंटिंग कर सकते हैं चुफी रहना है देखिए आप वैसी तो हमारा दिमाग हर समय चलता ही रहता है ना चैचाय करता रहता है हर समय ही हम बोलते रहते है रेकी हमें रिलाक्स करता है और आज हम सिंबल सीखेंगे तो हम क्यों पचास चीज़े एड़ करें मंत्र आप अलग से चैंटिंग करते हैं तो करिए और रिलाक्स और आज हम सिंबल्स एड़ कर देंगे तो आपकी मर्जिये में मनाई ही तो नहीं करूंगी बट लेकिन चैंटिंग से कोई फाइदा नहीं होने वाला आपको मंत्रा चैंटिंग जब आप एक चीज़ करें तो एक पर ही फोकस करो पचास जो रेकी है उसमें रेकी पर ही फोकस करिए ओकी हीलिंग पे और रेकी के सिंबल्स चैंटिंग तो अलग से कर दीजिए अलग से हो जाएगा मैं एंक बाद पूछनी थी मुझे लोग बोलते हैं अचिना जैसे रेकी से अच्छा होता है वैसे कोई-कोई लोग रेकी से किसी कमारा भूरा भी करते है तो वो सब होता है अबताये रेकी तो एक फांदिटिव एनरजी किसी को वश्मे करने के लिए या मसलब करते हैं सब लोग ऐसे रे कि आपको जादू टोना लगता है अभी तक ऐसा क्या हमने सीखा है जिसे हम दूसरों का नमसान कर रहे हैं आप अपनी फैमिली मेंबर्स को तर्च कर तो नहीं करें नहीं मतलब ऐसा बोलते हैं तो देखिए इंटरनेट पे बहुत कुछ बोलते हैं अब सारी बातों पर विश्वास कर लोगे तो हो गया दिमाग का चलिए ठीके शुरू कर देते हैं तो आज रेकी के सिंबल्स की बात करेंगे आज हम रेकी 2 स्टार्ट करें रेकी का लेवल 2 रेकी 1 टाच हीलिंग था चक्रास था हमने उसमें चक्रास की हीलिंग करी हमने फुल बॉड़ी हीलिंग करी हाथों से अब हम इसमें जो है सिंबल्स एड़ कर देंगे सिंबल जिसे हम यंत्र कहते हैं, सब लोग देखे हैं, यंत्र, पूजा पाट के यंत्र होते हैं हम लोग जैसे घरों के बार ओम बना के बना देते हैं, तो उसकी उर्जा होती है इसी तरह से रेकी की उर्जा कुछ यंत्रों पे काम करती है, एक तरह से उनके यंत्र हैं को आणर करना है तो कोई चीज पवित्र होती है तो हम ऐसे पेंक नहीं देते न कि कोई भी उठा ले भगवान जी है तो संभाल के रखेंगे तो यह कागस भगर पर भी बनाते हैं तो हमको संभाल के रखते या उन कागस को जला के उनकी पवित्र जो राक है वो हम गंदे में या ऐसी जगाट पानी में बहाते हैं, नाली में नहीं बहाएंगे, तो सिंबल्स आप जैसे प्रैक्टिस करेंगे कागस पर भी, तो आप उसको फेक रानी है कहीं पर भी, तो हम रेकी के सिंबल्स करेंगे, रेकी के सिंबल्स जो है, हमें एक बार बनाने होते हैं, और तीन ब चोकुरे का मतलब होता है ब्रिंग तपावर है यह पावर सिंबल है चोकुरे कोपी में बनाना है आपने पैंसिल लेके पहले ऐसे लाइन आएगी फिर नीचे आएगी और स्पाइरल 3.5 यह ध्यान से आपने बनाना है एक बार ड्रॉ करने कि बार तीन बार बोलते हैं चोकु कि ब्रेच इस धिस्ट को क्या करते एक डिर यह भी तो नहीं बोलते हैं मैं एक प्रेंगे तीन बार मैं आप लोगों को नहीं नहीं देक हैं तो लोगों को नहीं देक पानियों रहिए सबको गोगों तो आप आप लोग को नहीं देख पाहंगे पूरा सबको तो आप लोग सिंबल को देख लीचे को कौपी पड़ाओाओं कापी ज कोपी पर बनाई एक बार कापी इस बनाना है पन tract आपने ठीक करा या नहीं एक बर ड्रॉर पर बनाना है जब भी आप ये सिंबल बनाएंगे एक बार बनाएंगे एक बार उचारंड करेंगे तो सबको बनाना आगे है चोकुरे तो चोकुरे को हमने कहां कहां बनाये जाता है चोकुरे अपने पाम से बनाते हैं अपने पाम पे बनाएंगे देखिए पांच उंगलिया यूज करें तो कोशिश करें पांच उंगलिया यूज करें चोकुरे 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 माड़ में आप एक बार वापस बता दीदी है कोई भी डारेक्शिन खेंटे दें चपूर चपूर ईक बनाऊने के तीन बार टैपिंग बी गडदें चपूरे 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 मैं आपको बता तुरे हूं आप देखें और सुने प्लीज आपको आपको हाथों पे बना के तीन बार बना है चोकुरे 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 तो मन में बोला के हुआ है और पर के आपको समझ करने का करे पहले बनाएंगे अब हम बनाएंगे सेवइं सक रास पे हो चोकुरे को हम दोनों हातों पे, दोनों हदेलियों पे बनाते हैं, एक बार बनाते हैं, तीन बार बोलते हैं, चोकुरे, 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 तो उससे हमारे पाम चक्रा एक्टिवेट हो जाता है, फिर उसके बाद सेवन चक्रा से बनाते हैं, अपने सातों चक्र पे, किसी throne chakra पर सबभ़ोच को बनाएंगे अपने जोग व traumas пош़े आ पर मन में बोढ़ना है जोड़ से नहीं बोलेंगे फिर कीन के बार करके on फिर बनाएंगे ऐंड़ रिटण करदा के तैट हो फिर हितए चो खेग手प पे चोकुरे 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 एक बर बनाना है चोकुरे चोकुरे फिर हमने बनाना है सोलर चक्रा पे चोकुरे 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 फिर नाभी चोकुरे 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 फिर रूर चक्रा चोकुरे चोकुरे जैसा बनता है वैसा हम जो शेप है वो सही होनी चाहिए बाकी बड़ा छोटा इसकी चिंता ना करें सातो चक्र पे बनाने से आपका चक्र जो है एक्टिवेट हो जाते हैं जब आप बनाते हैं सातों चक्र पे चोकुरे तो आपके सातों चक्र एक्टिवेट हो जाते हैं, उनमें एनरजी फ्लो करने लगते हैं, इसलिए हम सातों चक्र पे बनाते हैं, दोनों हातों पे बनाएंगे, सातों चक्र पे बनाएंगे, अब हम बनाते हैं अपने अपनी छे जीट वेस्ट नौर्ट शॉथ उपड और नीचे भी तो अपने छो दिशाओं पर भी हम चोकुरे बनाएंगे देखिये तो हम यह सब हमारा क्योंकि energy follows thought तो हम से वीजुलाईस करें को के चोकुरे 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 सर पर बनाया फिर मैं वीजुलाईस करें हूं यह मैंने अपने नीचे पाउं पर बनाया चोकुरे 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 अपने साइड वेस चोकुरे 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 आगे और पीछे चोकुरे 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 तो हमने छेओं दिशाओं पर बना लिया आपने छेओं दिशाओं पे चोकुरे अपना बना लिया यह आपको प्रोटेक्शन देता है अपनी छेओं दिशाओं में चोकुरे बनाने से वो आपको प्रोटेक्शन मिलती है अपने बनाया अपने दोनों हतेलियों पे अपने सेवन चक्राज पे अपने छेओं साइड में अब आखे बंद करेंगे सब लोग आखे बंद करेंगे एक मिनट के लिए और अपने आपको विजुलाइज करेंगे एक वाइट लाइट पिरामेड आपके सर के उपर से आ रहा हला है ऐसे वीजुलाइज करेंब की शेप में जैसे होता है ट्राइंगल जैसे होता है ट्रिकों जैसे होता है ट्रीकों रूपी वाइट लाइट आप वहं सब्सक्रााब्ढगरेल्स हानरा है और कबेस कवर करते हुए white light आपको protection में डाले हुए है white light आपको protection में डाले हुए है इसमें आप safe और protected feel कर रहे हैं आपका मन safe और protected feel कर रहा है अब बिल्कुल safe and protected feel कर रहे हैं अब आँखी खोल दें आँखी खोल लें तो protection में डालने के लिए अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं घर से बाहर निकलने से पहले खुज को protection में डालना जुरूरी होता है नहीं करोना का डर है infection का डर है एक्सिडन कर रहे हैं बहुत सारी चीजें हैं ना नेगेटिव इनर्जी और कही जगा ऐसे होता है जैसे अपने लोगों में मानते हैं शम्शांगार्ड कबरिस्तान इस तरह महां पर नेगेटिव इनर्जी होती हैं तो आप बच्चों को नजर लगना ये सब चीजें होती है तो आप इसी तरह से अपने कमरे को भी प्रोटेक्शन में डाल सकते हैं माल लीजै मेरा एक कमरा है बेड्रूम है और मैं चाहते हूं यह पॉजिटीव एनर्जी से बढ़ा रहे तो चोकुरे से मैंने सामने दिवार पर चोकुरे बनाया चोकुरे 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 चोकुरे बना लिया मैंने और विजुलाइज किया कि पूरा कमरा जो है पिरामिड शेप में लाइट में बंद है क्लियर है ये बात आमें तो चोकुरे को आपने कमरे में बना लिया छेहों दिशाओं पे और खुद को पिरामिड शेप में डाल लिया तो ये कमरे की protection हो गई ऐसी ही आप अपने घर को visualize कर सकते हैं अपने कमरे में बैठे बैठे अपने घर की घर का आगे पीछा दाया बाया उपर नीचे को visualize करके white light में डाल सकते हैं white light पिरावित वे इसी तरह से आप जो है रात को सोने से पहले अपने घर को अपने कमरे को खुद को चाक्त की नीद अच्छी आए चोकुरे में कोई बच्चा बहुत डरता है तो चोकुरे में डाल के ड़ सकते हैं घर से बहार निकलने से पहले अपनी फैमिली में अभी हम clear है अपने कमरे का protection खुढ का प्रोटेक्षि घर का प्रोटेक्षिन ठीक है है कि दूसरों की प्रोटेक्षिण विजुलाइज करेंां görüş हाथ के बीच में हम लोग उफ़ जूखशम, शरीर भूता है हर चीज का सूखशम, शरीर होता है जिस व्यक्ति को आपने प्रोटेक्ट करना है उसका सुक्षम रूप उसको विजुलाइज करेंगे कि आपके दोनों हाथों के बीच में वो है माल लीजे आपकी गाड़ी है रात को अपने यहां दिल्ली में तो बहुत चोरी करेता है उधर भी होता है आप लोग की यहां साइट भी चोरी रात को होता है यह नहीं दोन होता अच्छा होता है मेरी मेरे बेटे के कल महिंगी वाली cycle चोरी हो गई तो अब रात को विजुलाइज करना है, अपने हाथों के बीच में साइकेल, गाड़ी, कार, घर, कुछ भी, जोलरी, पैसा, ओफिस, उसको विजुलाइज करना है अपने हाथों के बीच में, लियर है, और उसको छेओं दिशाओं में चोकुरे बनाना है, तो आपके हाथ में है आपने आगे की तरब बनाया चोकुरे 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 साइड में बनाया चोकुरे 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 पीछे बनाया चोकुरे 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 उपर बनाया चोकुरे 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 नीचे की तरब बनाया चोकुरे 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 और इसकी भी चीज को प्रोटेक्शिन में डालने के लिए अपने यह उस चीज को व्युज्यूलाईज करना है उसकी च्छोंदिशहों में चषके बनाना में जो घरींट तीन बार बोलना है और लख फिरामीड में का वर करना है उसे और मन में भाव रखना है कि वो सेफ और प्रोटेक्टिड है एफोमेशन देना है कि सेफ और प्रोटेक्टिड है बेटा बहार जाता है उसको प्रोटेक्शन में डालो बेटा अमेरिका में उसको भी प्रोटेक्शन में डाल सकते हैं पते हैं आपको ये बात हलो बहर आप जा रहे हो इंपरेक्शन में यहां बेठे बेटे हैं अमेरिका में भी अपने बेटे को परोटेक्शन में जाल सकते हो क्यूंकि एनर्जी फीड एनर्जी है वो बहुत फास्ट जाती है आपकी थौट तो जो आप थौट दे रहे हो यह प्रोटेक्शन में है दू प्रोटेक्शन में होगा और और वीज्टेक्शन में पूरी तरह से डाल गया। और कोई भी व्यक्ति वस्थू कितनी भी दूर के अ उसको आप डाल सकते हो। आप ओफिस चले हुए घर में आपका कोई कीमती समान पड़ा है और मेड आ रही है उसको वीजुलाइज करके चोकुरे में डाल दो चोकुरे मैं ने बोला है चोकुरे अपको बता देजह कि गजर इसे क्या विजुलाइज करा नचेमिंगा है आपको पिरमिट का फोटो सामने रख लीजेगा पिरमिट की शेप में लाइट आ है जैसे रॉषनि मे कवर है य है। पिरमिट की शेप सबको पता है पिरमिट में आट मार भगता है तो शेप वे वह ईडॉ आयेक की हो गई है इस feld शेप को में गचिऑ Edan करना है आपको कि वो है कि वो है बस अब आपको रोश्टी देखे या ना देखे उसे कोई फरक नी पड़ता अपने सिर्फ वेजुलाइज करना है कि अब दूसरे सिंबल पर आते हैं यह सिंबल से है कि सब को नजर आ रहा है देखे इसका जो है ऐसे पहले एंगल बनेगा यह वाला छोटे वाला है वान टू त्री फो फाइव और फिर वान टू त्री फिर पांच बनेगा पिर बैक में दो कांट सेहे की सेहे की सेहे की सेहे की सब को क्लियर हो गया है एक बर बनाएंगे सब एक और तीन बर बोलेंगे सब एक साथ बनाईए सब सेहे की सेहे की सेहे की सेहे की मैंटल और इमोशनल हीलिंग सिंबल है मैंटल और इमोशनल हीलिंग सिंबल तो यह मन की और माइंड की माइंड की और हाट की लाव इशूस को और माइंड की इशूस को हील करता है में मित्वार फिर बताईए दूसरा है उसके सामने वाला कैसे करना है सेही की सेही की मेंटर और एमोशनल हीलिंग सिंबल है आगे आपको प्रतिमा जी नहीं सामने वाला वो नीचे से उपन और फिर दो नीचे से उपने आप देखिए 1,2,3,4,5 बना हुआ है ये पिक्चर बना पहले उपद से रहा है 123456789 ऐसे उपर जा रहा है विटावर रहा है पराबर रहा है बराबर है बराबर है जोती जी बराबर है तो आप इसको हवा में बनाना है, विजुलाइज करना है, तो से की mental और emotional healing symbol है, तो हमारे मन की और हमारे हार्ट की healing करता है, ये relationship की healing करता है, ये आपके emotions को heal करता है, ये memory power को बढ़ाता है, आपने किताबों के लिए कोई पूछ रहाता भी, हमें ए रहाते हो किताबों को अच्छे से memorize हो, तो उस पे सेंकी बनाएगे, किताब है आपने लिए किताब, कोई सपेल ये kिताब है तो आपने रही की सेंकी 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 किताबर भनाया, सेंकी सेंकी और श्रक चार-पांच मिनट आपने healing करी, कि मेरे ज今日は कि ए अच्छे से याद हो जाए रोज करना है यह नहीं कि एक दिन में उसको पूरी किताब रट जाएगी मैं पहले पाँच फाइव वाला करना है फिर और राउंड वाला हाफ राउंड लेने आ है उसके बाद हो दो बिल्कुल उसके उपर दो बिल्कुल तेंक्यों तो सहे की चाबी मेरी की चाबी गुंती है आप ढूंते रहते हो मेरी तो बहुत होती है चाबी बूल गई होता है आप लोगों के साथ नहीं होता है जी मैं अब के साथ होता है मैं तो उसके लिए कौन सा सिंपल इस्तमाल करेंगे सही की वेरी गुड तो कैसे करेंगे आपने उस चीज उस वस्तू को याद किया जैसे की कार की चाबी कार की चाबी मिल जाए, वीजुलाइस करेंगे, मन में इमैजिन करेंगे सेह की, सेह की, सेह की मुझे कार की चाबी दिला दे आप देखोगे, आप उस कमरे से गुजरे हो, आपको दिखाई नी थी और एकदम से दिखाई दे गई है एक व्यक्ति की, एक मेरी क्लाइन थी, उनकी गाड़ी चोरी हो गई, वो अपनी उसके लिए गई थी, अपनी बहन की गाड़ी लेकी गई थी, और गलत पाकिंग कर दी और वहाँ चोरी हो गई, तो उनको गिल्ट बहुत हुआ, तो फिर उन्होंने बोला, दिदी आप किया सेहकी, जिन लोगों मिलनी गाड़ी चुराई है, जिसने चुराई है, सेहकी, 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 एफरमेचन दी तुम्हारा भला हो, क्योंकि कोई भी जान बूच के चोरी नहीं करता, तो सेहकी दिया, एफरमेशन दिया, और ऐसे हातों के बीच में उसको वीजूलाइज करके जो चीज घूंगे है, उसको इमाजिन करके, यह सिंबल रो करके, त्री टाइम सेकी बोलना है, आपको कोई भी सिंबल यूज करना है, तो एक बार आप ड्रॉ करेंगे, और तीन बार चैंटिंग करेंगे, तभी वो एक्टिवेट होता है, देखे, तीन का महत होता है, ना, ब्रह्मा, विष्णु, महेश अपने यहां कहते हैं, और कोई भी हम, जब हम मंत्र चैंट करते हैं, तो तीन बार बोलते हैं, स्वाहा, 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 राइट, और क्रिस्ट्यानिटी में भी तीन का महत्व है, ट्रिग्नोमेटरी पे पूरा वो बना हुआ है, ज इसको हम सेकर्ट जो ट्राइट, तीन है, तीन का महत्व है, तीन ट्रिग्नोमेटरी से पूरा हमने वो सारा नापा है, धर्ती चांद, और सूरज की दूरी को, तो इसी लिए हम तीन बार चैंटिंग करते हैं, तीन बार बोलने से, कोई भी वचन या शब्द, तीन बार बो इसलिए थ्री टाइम्स, आप बहुत सारी एफोमेशन की किताबें पढ़ेंगे, उनमें थ्री टाइम्स, एक जिन, आपने तीन का महत की बार में बहुत लंबी चर्चा करूंगी, तो बहुत जादा हो जागा, एक निकोला टेसला का वीडियो देख सकते हो, उसले चर्चा महत होता है, तो आप वीडियो देख सकते हो, निकोला टेसला का, सही की बनाना है, क्लियर है, सही की, मेंटल और इमोशनल सिंबल है, अबर आपको प्रोटेग, आप बहुत के आगे जा रहे हो, और आपको बहुत की घुसे से डर लग रहा है, खुद को आपने क्या करना है? चोकुरे से प्रोटेक्ट करना है, और बहुत के उपर कौन से सिंबल बनाओगे? शेकी का, इमोशनल सिंबल, सही की, तो आप सामने बहुत हो, और मैं शेकी बिना रही हूं, यह से हाथ चला रही हूं, तो बहुत क्या करेगा? थपड मारेगा ना? तो आपने कैसे विजु करना, mentally, mind में. अब आप मेरे को बताओ, कि सही कहां कहां आप इस्तमाल करोगे? जैसे चोकुरे के आपने क्रियेट करा है, जैसे सही के बताओ, कैसे करोगे सब चुप हो गए है? इतनी इंट्रस्टिंग है सही की. जैसे हम कहीं जार है, पार्किंग के लिए जगा मिल जाए हाँ, कर सकते हैं, उसके लिए आप रेकी कर सकते हैं, कि दोनों सिंबल बनाए, चोकुरे और सेकी में एको पार्किंग मिल जाए, बहुत लोग चोकुरे और सेकी से इंटेक्शन डालके कि वो जगा स्पेस में लिए खाली है, येस, वेरी गुड, वेरी क्रियेटिव, और हाँ, क्रिया यूजओ है, अब जाए अब होटल में जगह नेही रही है, कहीं पर जा रहे है, बोकिंग ने मिल रहे है, तो सेकी यूजओ कर सकते हैं, कि होटल वाला हमें दे दे Ihr, माली जिए होटल वाला पैसे कम नहीं कर रहा है, ऐस सबीन तो आपके पास उतनेयीं पैसे देने के हैं, तो आपके से माइन, आप उसे बात भी करें और मन में सेहकी भी डाल रहे हैं, राइट? अगर आपका, हाजी? कोई तॉर्थिंकिंग करता है या मैं थोटप बहुत ज्यादा करता है तो मिकिवर दे सकते हैं ना। सबका माइन है और व 1 दिन में सब को 50,000 थोर्टस आती है возьूं सब करते तो उसके माइंड पे और हाट। आपको अ हस्वेन दिल की बात नहीं बता रहा तो से बग्शे को कई एक्षिन किसी बच्चे को कोई एडिक्शन है तो एडिक्शन के लिए भी सिहकी कर सकते हैं हां जी राज कुमारी जीन बोलिए मैम अब जिसे बच्चे पढ़ नहीं रहें जिस मेरे बीटा बोर्ड में और उसका ध्यान जादा पढ़ने में नहीं है उसके किताबों को सेहकी देंगे और उसके माईंड को सेख की देंगे जब अभी आप सीखेंगे दूसरों को चाहिए तो गाल जीकिकर जादा से जादा इस्तमाल करेंगे ऽिस धंड हूब भी हम सीखेंगे आने वाले टाइम में तो तो बिस धंधू BENEGU है तो वो हम रोकना चाहते है जैसे थंब शुकिंग है या ऐसी कोई हैबिट जो कंटिन्यूस चल रही है तो हाँ उसके माइंड पे सही की डालेंगे ना ओके तो माइंड पे सही की डालेंगे कि उसने और एफ़मेशन ये उसने रोक दिया ये थाड़ सिंबल है हौन्शा जे शोने ये थाड़ सिंबल है हौन्शा जे शोने तो लेफटू राइट पहले आप एक बार दिख लो पहली लाइन है लेफटू राइट वाट वाट पहली लाइन 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 जहां से आप देखिए यह पहला वला है नोट कर लिया सबने देख लिया दूसरे बले दो करने दीजे न दो कर दे बात में पुलिया न आप द्रॉ करो मैं आप से पूछ आपने देख लिया या नहीं देख लिया देख लिया एक लिया सबको यस यस में फर्स पार्ट 1 मैं बार और रिपीट करती 1 2 3 4 5 यह हौन है इसना पॉर्शन होन है ठीक है अब मैं सेकिंड वाले पर आ रही हूं यहां पर नम्बर एक राइट और राइट तो लेफ्ट देखिए आप मेरे श्रोग आप बीच में बिल्कुल नहीं बोलेंगे मैं चार वार दिखा चुकी हूं इसका लाप धियां से नहीं देख रही है मैंने आपको लेफ्ट पहला नमबर आप कॉपी पे भी देखिए ना लेफ्ट राइट आ जा रहा है एरो दिखा रहा है वान बड़ा क्लियर एरो है तू नीचे जा रहा है फिर त्री नीचे जा रहा है फोर फाइव अब ध्यान दीजी तो आपको समझ में आ तू नीचे आ रहा है स्लैंटिंग थ्री फोर एंगल है ऐसा फाइव अब फिर से स्रोक देके मेरा यह है शा पहले वाला हॉन था दूसरा वाला शा है वान तू थ्री अभी एंगल आ रहा है फोर फिर लेफ्ट राइट फाइव ओके मैं वान टू थ्री फोर फाइव क्लियर है शाओ येस मैं आप दो तीन एक तेर मिनट और ले लीजिए शाओ को समझने के लिए एक बार और दिखा देती वान तूसरा पहले है वान तूसरा तूसरा प्री फोर फाइव मैं वह जो स्क्वेर बना रहा है उसमें नहीं पता चलता है समझ नहीं आए मुझे आप क्या गहरे हो वान टू प्री पोर फाइव तो फाइव में स्क्वेर कंप्लिट कर देना है हाँ बेल्बूल बेल्बूल ओके चले अहां आओ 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 Z पर देखें यह हैं 1-2-3-4-5-1-2-3-4-5-1-2-3-4-5 यह शाव 12345 जे क्लियर है सबको थर्ड वाला जो पार्ट है वो अगे चले लास्ट वाली लाइन लास्ट में करनी है नहीं अप पूछो लास्ट वाली लाइन लास्ट में करनी है खुदी आप पूछरो खुदी जवाब दे रहे हूं ऐसे 1 2 3 4 & 5 अब आगे चलते हैं अब शो पे आते हैं देखिए एंगल है 1 लेफ्ट को 1 2 एंगल बन गया 3 4 5 साथ बन रहा है 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 उसमें एरो भी दे रखे हैं नमबर भी दे रखे हैं अब यहां से देखिए स्क्रीम पर आपको नजर आएगा शो पे शो होगे सबको शो होगे मैं अब हम नैन पे आते हैं लास्ट वाला तो यह स्ट्रोक देखिए बहार है 1 2 3 उपर आ रहा है 4 अंदर है 5 बहार है एक बार फिर 1 बहार 2 एंगल है छोटा सा 3 उपर आ रहा है 4 अंदर है 5 बहार है 1 उपर से नीचे 1 2 3 उपर 4 5 यह नहीं है 5 नहीं दिख रहा है 5 नहीं दिख रहा है 5 नहीं दिख रहा है 5 ऐसे स्ट्रोक एंगल है और 5 नीचे 5 लिखा है देखिए न आप मेरे हाथ को भी तो देख सकते है 1 2 एंगल है 4 उपर जा रहा है 3 उपर जा रहा है 4 नीचे है 5 5 बहार की तरह ऐसे स्ट्रोक 5 उपर से नीचे रहा है 5 5 मेरे को दिख रहा है 5 clear 1 बहार है 2 ऐसा है 3 उपर जा रहा है 4 बीच में है 5 बहार 1 के opposite direction में है 1 नीचे आ रहा है एंगल देखिए 1 मेरा उपर से नीचे फिर 2 ऐसे ले गई 3 उपर ले गई 4 बीच में है 5 बहार है simple है अगर आपको स्क्रीन पर नहीं दिखाई जेरा मैं हाथ से भी दिखा रही हूं स्क्रीन भी दिखा रही हूं स्क्रीन पर मुझे 1 2 3 4 5 दिख रहा है 5 बहार की तरह stroke है अब देखिया सबको बन गया सबसे अब पूरा एक बार में बनाओगे 1 2 3 4 5 अब अब पुरा उ tekrar नेड़ोंगे हभा में कॉपल पे बनाओ हवे में हॉं खाओ से शोनन हॉं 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 कि अजिटहर की हवा में बनाना है और हम में Сब लोग हवा में बनाकर तीन बार बोलना, एक बार बनाना है, तीन बार बोलना है। थी कह ची आप हॉन्शा जै शोने सब बनाएंगे? तीन बर बोलें गे हॉनशा जै शोनें मेरे को कॉन इसले वो चैंटेंग सुनाएगा ? धोनी जी ुक्तिंग सुनाओ इसलाओ मैं किसी को भी भी पिक करके बोलूंगी इनको अन्म्यूट के सै वरी हम हा मैं हलो हां जी हॉन्शा जे शोनेन विल्कुल गलत हॉन्शा जे शोनेन देखिए मेरा नाम संगीत है अब आप मुझे साधना बुलाओगे तो मैं सुनोंगी नहीं मैं तो सिंबल काम नहीं करेगा ना जी हॉन्शा जे शोनेन के लिए हॉन्शा जे शोनेन के लाउन जा जे शोनेन हौनशाजेशोनन एक नट मैंने प्लीज अपने आप मत बोलिए डिस्टरब होगा मैं किसे पूछूँ दीपक जी आप करके सुनाईए मुझे हौनशाजेशोनन की चैंटिंग दीपक जी चले गए कहीं बीच में क्लास टोड़के चले गए हैं फिर पूछेंगे तो मैं नहीं बताऊंगी दीपक जी शोयता जी बोलिए अवाज नहीं आरी अन्म्यूट हौन शाजेशोनन नई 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 दुबारा हौन हौन हास शाज आस जे हास सूनन सूनन गुजराती नहीं बोलने का है यह तो अपना अपर यह जापानी भाषा है तो अब थोड़े देल के आप जापानी बन जाए हौन्शाजेशोनन शोनन नहीं यह गुजराती नहीं चलेगा हास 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 हाण जी नीडा जी बोलिए हास जी ने बिल्कुल गलत हास जी शोनन हास जी शोनन हास जी नीडा जी हास जी शोनन दम लगाओ ता जी सोनन जी नहीं है जी जी जे क्यों तो ये जे जी जे जे नहीं जे यह प्रैक्टिस करने पड़ेगा आपको आपनी यह हफ्ते पूरा हफ्ता आपका होमवर्क है जे जे सीखोंगे प्रोनसियेशन बच्चों की तरह से जेड वाला जे जेड फर जिब्रा जुबान जुबान जे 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 नहीं जे जे इनको बोलो ज़ के नीचे बिंदी लगा दे जे जे अपनी जुबान को उपर जबलानो जबलानो ज़ लुबान constru जे जबलानो जिबर जबलानो जए जे सवाथी जी जे नहीं है जो जो मिध्थलजी नहीं गलत है सवाथी जी यहांपें नहीं करना यहाँ पर नहीं खरना क्लास में, बच्चो के, अपने बच्चों को, आपकी घर में बच्चे होते हैं, रोज पड़ो से बच्चे होते हैं, उनको बोलो, उनसे सीखने का है, कि जे की प्रणाउंसेशन सिखाएंगे तो अपनी जुबान को उपर लगाओगे दातों पे तो यह आवाज निकलते जे अब यहां पर नहीं करना प्लीज ठीक है अब यह मारा टाइम जाएगा अब फिनों सिंबल्स का हम इनको एट्यून्मेंट की जरूरत होती है शक्ती प बाद करेंगे अब करना आखें बंद करके बैठ जाएंगे पाउंड के नीचे कोई कुशन लगा सकते हैं पीट बिल्कुल सीधी होनी चाहिए रीड की हटे बिल्कुल सीधी अब आपने इसको आखें बंद कर लीजे तो आप हम शुरू करें हैं नेक्सट वीडियो जो एट्यून्मेंट का विडियो है अब आप रेकी टू एट्यून्मेंट के लिए तयार हो जाए और मैं आपका अप्टियून्मेंट करूंगी तो मैंने जो है अपने इस वोईस के अंदर ओर्जा वो एनरजी डाल दी है और आप जैसे जैसे वीजुलाइज करोगे वो एट्यूनमेट वाला एनरजी जो है आपको मिलेगा हमने चक्रास को पहले ही ओपन और एनरजाइज कर लिया है और आपके दोनों हाथों में दोनों हतेलियों के चक्रों में तीनों सिंबल्स उनकी पावर पूरी तरह से स्थित हो गई है एनरजाइज हो गई है चल्स थैंक अल्डरी कोज और गाइट दीरे दीरे आँखे को लेंगे दोनों हाथों की हतेलियों को रब करके आँखों पर रखेंगे कौन शेयर करना चाहता है एक करके एक करके हाथ रेज करेंगे फिर में बलाऊंगी हां जी वरिंदा जी बोलिये वरिंदा जी हां जब यह आप अट्यून्मेंट कर रहे थे तभी माथे पर बहुत भारी भारी लग रहा था हां ऐसा लग सकता है तिस फाइन अब ठीक है अब कैसा फील हो रहा है नहीं अच्छा ही फील मतलब वह ऐसा नहीं और ऐसे भारी भारी लगने से थोड़ी नीन आ रही है क्या ऐसा लग रहा है तो आप रिलाक्स हो गहीं यह तो अच्छी बात है गुड कोई और शेयर करना चाहता है हां जी डेल सी मुझे बहुत अच्छा फील हुआ मैंटली और आप लास्ट में जो आप बोले थे ना वो हाथ में गर्मी तो गर्मी भी थील हुए तो मैंने फील भी किया वो पाइप अंदर से दीनिती में जा रहे है उसमें रोशनी ज यह बहुत रिलाक्सट फील हुआ ऐसे लग रहा था जैसे एनर्जी आ रही है नीन दा रहे थी वैसा लग रहा था मतलब रिलाक्सट फील हुए और हाथों में एनरजी फील हुई गर्मा की अच्छा तो बहुत हुआ आज तो लगा आज तो ओ ठीक है अब हम सिम्बस को एक कुन कि आपकी दो कंटीन नहीं किरेंगें तो यह अपने करना चोकुरे बना के पानी पीना हैं, लोगों पए-ट। उब सिंबल कि जो कि पना सकते हैं, रही हम हमने ह olduğी से सिर्श कृम्म करे ने ऑंते हैं कृकूर लॉब्स का कि और रॉय का भृण सबobra है तो इस विद्ट रॉच्रा ओर प्रते हैं उजके बॉंध लिखाने से और चुकूरे बनाया, शहां जिर उडाओ दो. कि उसके धुउय से की क्लियर रहर है चोकुरे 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 अगर 32 से बना सकते हैं और आप तो हुखे विजुलाइज करेंगे चोकुरे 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 अब आँख बंद करके विजुलाइज करेंगे सब लोग आँखे बंद करेंगे और विजुलाइजेशन चोकुरे की विजुलाइजेशन होनी चाहिए पर दोनों पांप पर वीजुलाइज करें के चोकुरे बनाए जिसे तेंगे विजुलाइज कर पारें सब लोग? आपका mental or emotional state अच्छा रहे हैं सेहकी को आँख बंद करके विजुलाइज करिए विजुलाइज करिए कि सेहकी बन रहा है सेहकी सेहकी बन रहा है? क्लियर है? यस मैम सबसे बन रहा है सेहकी किसी को कोई दिकत तो नहीं है अब हॉन्शा जेशनल पर आ जाती है जो सब को तो मैं हॉन्शा जेशनल बना रही हूँ मेरे strokes आप देखेंगे मैं से बनाती हूँ pencil से 1 2 3 5 कौन कह रहा था? आप repeat करके दिखाओ शा जे शो 9 बनाईए सब लोग हाद से बनाके दिखाइए मझे और 3 बर बोलना है सब एक साथ बनाएंगे ताकि सब एक क्योंकि उसकी उर्जाब हो जाती है वेट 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 1 2 3 स्टार्ट सब का बन गया है तू सब एक टे एक बर बोलेंगे हौनाजे शोनन हौनाजे शोनन हौन हौन शाजे शोनन वेरी गुड तो यह हौन शाजे शोनन किसी ने पूछा लिए किसले काम करता है उट पटांग कोशन तो पूछ लेते हो जो मुझे मन में आया था पर मुझे का कल बता होगी डिस्टन के लिए वेरी गुड किसने बता बोला ये जतिन जी आरेख जतिन जी आपकी शकल पर आपकी दर्शन तो हो ने आपकी पहली बार आवास हुए जतिन जी जतिन जी तो ये डिस्टन हीलिंग सिंबल है ये ब्रिज का काम करता है पूल का काम करता है अगर माल दीजे आपका जो बच्चा है या कोई भी लेटा हुआ है और उसको कोई बैक इशू है तो उस पर हॉन्शाजेशनन बना देंगे ड्रॉ करेंगे और फिर हीलिंग करेंगे तो जल्दी वो ठीक होता है तो ये हम अगले सेशन में तब पहले हीलिंग करेंगे फिर डिस्टंटी लिंग करेंगे तो आपको जादा समझ में आएगा तो हॉन्शाजेशनन का कार्या है कि अगर हमें फ्यूचर में आने वाली घटना को कनेक करना है जैसे कि इंटर्व्यू देना है बच्चे को या आपको जॉब के लिए जाना या किसी को शादी के लिए या कोई I.C.U. में है उसको हीलिं देने का है या अमेरिका में किसी का वीसा लगने का है तो इन सब चीजों के लिए हॉन्शाजेशनन का यूज होता है तो हॉन्शाजेशनन अब मैं थोड़ा सा इंट्रव्यू लूँगी सबको तो एक ही करके आप जवाब देंगे ताकि मुझे ये क्लियर हो जाए आपको सिंबल समझ में आ गया है तो पावर सिंबल कौन सा होता है एक जना कोई हाथ रेज करेगा पावर सिंबल कौन सा होता है नए लोग प्रेशन visto को प्रोटेक्शन के लिए कहां पे हम क्रवब करते और जवाब देगा प्रोटेक्शने के लिए कहा पे ड्रॉः करते हैं ए हैंक बताओ शुरूती बताओ इनको आप बिल्किंद टार करेंगे और पिर अमट को मैजन करेंगे जिस से वाइट लैट से ल pasti आपको इस्वाती जी क्लियर है और दिशाओं में बनाना है छे दिशाओं में बना के दिखाओ सब लोग बूल गयो अभी तो सुबह की बाती सबको सीए की करने की दुरहता है और फिर वाइट लाइट पिरामिड में बन है तो किसी को दूर से प्रोटेक्शन डालना हो तो कैसे करेंगे शुरती जी बताओ सब्सक्रांब सुफिछ को फबया हैं अम सब्सक्राइब कर तो पानी पानी से क्या होता है तो पूरा बता ओव एसे चार्ज यूँटा होगा पानी को केसी करना है फानी के ऊपर चो अपर बना के घिलाज के उपर और तीन बारा उसको हमने हीलिंग देनी है तीन मिनिट खानि और और इफोरेशिन करने है और आफर मेशन करने है यहां ऊण करों बुरा हफटा है पानी को करके पीने वाला और में मैं मैं यह कुछ आपके टार है जैसे हमारे घर का मतका रहता है सारा दिन हम लोग वैसा पानी चार्ज की सकते हैं कर सकते हैं अब दूसरा से बल से की से की से जिए कि इसलिए होती हैं मेंटल और इमोशनल इलिंग सिंबल है तो एक तो नहीं बढ़ाता है एडिक्शन दूर करता है करें जिलेशन्शिप रिलेशन चेप और किसी को गुसा आ रहा है तो उसके वाइंड और हाट के से एक ही बना है कि उसको शांत कर सकते हैं और खुद को गुसा रहा हो तो अगर बहुत को गुसा आ रहा हो तो अपने पर कौन सा सिंबल बनाओगे जो कुरे वेरी गुरे गुड़ जो अपसे एक ही क्लियर करें सबको अमन अब होन्शाजेशन पर आते हैं कौन पूचा था है होन्शाजेशन वान तो फ्री प्रीव फाइव होन हॉन ह outta Ben हुआ हुआ हली बना हाë हवा में है कौन यहल का हुआ है बनारे बनारे हाथ है यह बनारे हुआ है को होन्शाजेशो slippery होंशा जेशोने होंशा जेशोने होंशा जेशोने चलिए गूद मॉर्निंग नमस्कार प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग अभी 6 लोग हैं चाहिए लोग अभी भी मिसिंग हैं एनिवेज तो शुरुआएं करते हैं ऐसे कैसा राब का वहीग क्या क्या आपने क्रियेट कर आ अच भी आपे इस मेंदर जी को बाकी लोग भूल गए जिए जी बाकी लोगों को याद हैं याद है याद है मैं इस में, जुखें, जुखें, को शेयर निक तुम्हें बूलने वाली हो मैं मैंने अल्रेडी वाटसेप पे शेयर किया था कोई बात ने दुबारा करिये आप यहाँ पे भी कर सकती है क्योंकि वाटसेप पर पता नहीं किसने पड़ा नहीं पड़ा जब आप इस समय करें तो अलाइव हो जाता है हाँ तो जब हमारा सेशन चल रहा था ना लास्ट संडेग आपने को म्यूट करिये आप किसके हां शोर आ रहा है अंकित भाइं म्यूट कर दीजिए इस इनका त्रिपती जी कहां कर दीजिए जी बताइए त्रिपती जी हाँ तो हमारी गाड़ी अक्चली बंद हो गई थी बीच रास्ते में मेरे पापा लेके गए थे तो वो आके वेट करे थे मेरा सेशन कब खतम हो तो मैं इसको भी साथ में लेके जाओ और वो कपसे टेंशन में थे कि टो हो जाएगी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी तो आज कोई मेकैनिक गराज खोला नहीं होता है क्या होगा उनको तो मलब था कि होगी नहीं स्टार्ट तो मैंने का चलो यह ट्राइ करते हैं आज ही अभी सीखी हूँ मैं तो घर से निकलते वाक्त पूरा हाथ में विजुलाइज किया कार को चोकुरे साइन से किया Six Directions और यही मतलब सोचा की नहीं स्टार्ट हो ही जाएगी चली रही है गाड़ी है और सेफ है और एक मतलब थौट इचल रहा था नहीं गाड़ी स्टार्ट हो ही जाएगी मतलब उतना confidence के थौट से गई और फिर मैंने नहीं बैठके स्टार्ट की तो एक ही जटके में स्टार्ट हो गया वंडर्फूल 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 वेरी गुश्र लेकिया इसदर काड़ी को तो थौट प्रोसेस काफी काम करता है आपने दिखिए इस धर्वती पे कुछ भी जो है हर चीज अलाइव है कोई भी चीज इस धर्ती पर ड्रैड नहीं है यह अपने सीखा है समझा है क्योंकि हटी रूर्जा है आपका जो गाड़ी है आपका जो अमोबाईल है आपका जो घर है हर चीज में एक हम कहते हैं अपने देश में एक ट्रडीशन है हम पेडों को पूछते हैं हम जानवरों को पूछते हैं हम धरती की भी पूजा करते हैं कोई नया घर बनाते हैं तो उसकी भी पूजा होती है ब्रक्षों की पूजा होती है यह सिर्थ हम अपने देश में होता है क्योंकि हम जो है हर चीज को सम्मान देते हैं और हर चीज को हम एक तरह से परमात्मा मानते हैं आपने देखो होगा कि पहले गाड़ी लाते हैं तो मंदिर लेके जाते हैं कौन-कौन ऐसे मंदिर से पूजा मंदिर से पूजा वगएरा करवाते हैं है ना तो जो लोग फिल्म प्रोड्यूसर वगए रहा हैं तो वो नारियल फोड़ते हैं क्योंकि हर चीज में एक एनर्जी है उड़ जैसे हम अपनी वस्तूओं को वो एनर्जी देते हैं वो वैसा रिस्पॉंड करती है हमाएं साथ अगर आप अपने मुबाइल जिसको हमारा मुबाइल है अगर हम इसे प्रेम से रखते हैं इसको एक एनर्जी पॉजिटिव देते हैं की वहीं तेरे बिगएर मेरा काम नहीं कृशं़ तो लंबा चलता हैं मुबाइल को बहुत प्रेशियसली रखती हूं कितनी बार तो गिर चुका है मतलब मेरा मोबाइल आज तक कोई ना टूटा है ना उसका लोगों के अक्सर होते है पानी में गिर जाते हैं मेरा आज तक 10 12 15 साल तो हो गए है जादा हो गए है 20 25 साल से मेरा कोई भी मुझे धोका नहीं दिया म जुझा मेरी कभी गारी मुझे दोका दे हैं क्योंकि pursued कि यह उनसे प्यार करती हूं और इसके लिए इसके लिए पॉजिटिवा लगती हूं तो यह लॉव एनरज़ी अपनी हर वस्तू को देने का है अपने कंड़े को अपनी कपरों को हर चीज को जब आप लव- वो चीज कोई भी डेट नहीं है, कोई भी चीज इस ब्रह्मान में डेट नहीं है, हर चीज में एनरजी है, हर चीज में उझा आया है, हर चीज में चैतन्य है, चैतन्य है अब सुना है किसी ने, चैतन्य है, Consciousness, Awareness, Very Good, तो अब सिंबल्स की बार में कौन कौन में को एक बार रिवाइस कराएगा मैं भूल गई हूं सिंबल्स तो कौन मेरा टीचर बनेगा हान जी सुना लिए आपकी यवाज गारी अन्मूट करिए हूंसा जेशो नें शेहकी और चोकूरे तो उनका अपको मतलब कौन बताएगा उनका क्या यूज ओता है कैसे यूज करते हैं सब लोग पार्टिसिपेट करेंगे नहीं सो मैं अपने आप नाम पी करूंगी प्रतिमा जी आप बताएए चोकुरे का क्या यूज होता है कैसे ड्रॉ सिंबल को कैसे ड्रॉ करते हैं अन्म्यूट करिए अपने आपको फिंगर को साथ में रखते हैं विर ऐसे स्लिपिंग और स्टैंडिंग फिर वन तू थ्री एन हाफ चोकुरे चोकुरे बेऴ। होकिता हैक तू यह प्रोटेक्शन के लिए है।ते हैं इनेर्जी जन्रेट करता है। ब्रामी जी आप बोलना चाहरीं थी ना जी बोलिए सेटी के बार में बताएगा अब बार में बताएगा सुना ली आप बताओगे सेटी के बार में सेटी के बार में थोड़ा भूल गई लेकिन वो होंसा जेशोनें है वो बीज दो भूलने के बूलने के लिए तो है सेटी बूलने यह उसी से यादा यादा इस्थिक करता है सेटी एक्टूल मीनिंग उसका मैं भूल गई लेकिन वो होंसा जेशोनें जो है वो ब्रीज बनाने का काम करता है मैं सेकी के बारे में बताती है हां बताएए सेकी का साइन है उठी क्या या समझ में या सेकी हम से हम साइन करके उसकी तीन बार बोलेंगे सेकी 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 यह हमें किसी के लिए इमोशनली या मेंटली किसी को समझाने के लिए या उनका इमोशन कंट्रोल करने के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं तो कल मैं अपनी एक लाइन से बात कर रही थी और उन्होंने रेकी सीखी थी मुझसे रेकी 1 & 2 तो उन्होंने हजबर्ण जो थे वह गलत संगत में जाते हैं जाते हैं तो वह बस पीछे पड़ गई हैं वह बेकी 1 पर नहीं करती ती रोज उन्होंने वह संगति में बैटनें बंद करती कि लिए तो किनी सारी वाइस वाईस जो चाहते हैं कि अब मेरा अब अब मेरा कोई है कोई चौड़ वाना चाहते हैं आप हां सुनाली जी बताइए बस वही डुरिंक्स की यादत छूड़वानी हैं तो बस टेंड इस्टेंट इलिंग करेंगे देखते हैं कल या पर्सों के टाइम वो करेंगे तो distance healing से आप छोड़ सकते हो, सहेकी वो उसलिए काम आता है, सहेकी यादाश में, पराई लिखाई में, सब में काम आता है शुरू करें अब हम next ले जो है position legs की, knees की, calf muscles की तो legs position, legs पे, calf muscles, जैसे ये thighs हैं हमारे thighs, knees, calf muscles, ankles, pound your soles ठीक है, ये position अपनी convenience के रिसाब से आप करिए और फिर उसके बाद हम दोनों कंदे, ऐसी भी कर सकते ही गंदे, clear हो रही है position, फिर back heart chakra, दोनों हाथ पीछे, back heart chakra लेटके करना है या बेट के बताये कैसे कर पाएंगे, let के तो आपके पाउं नहीं जाएंगे, नहीं हाथ नहीं जाएंगे इनिपहों तक, जबतार आप yoga, जो लोग, yoga chari हैं वो लोग कर पाएं, I don't know, जिल लोगोंने yoga अगर र बट जात्र तो बैठके कर पाएंगे वली पॉजीशन्स तो यह पुजीशन्स आप अठीक है तो कि सब लोग तयार है तो सब लोग सब लोग बैठ जाएंगे बैठ के करेंगे यह थाइस वाली पॉजीशन्स आंके बन रहेंगी रेकी गौर्ड्स और गाइड्स को कॉल करेंगे यह रेकी के देवी देवता आप मौजूद रहें हातों को रब करेंगे दोनों हाथ थाइस पे आंखे बन करेंगे बन करेंगे बन करेंगे करेंगे एक बार में एक हाथ अठागे दोनों नीज दोनों गुटने एक बार में एक हाथ अठागे दोनों नीज एक बार में एक हाथ अठागे दोनों नीज एक बार में एक बार में एक हाथ अठागे दोनों नीज कर दो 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 कर दोनों गुटने दुबारा कर लीजे कि गुटने कर लीजे दुबारा कर दोने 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 कर दोन एक बर में एक हाथ हटाके काफ मसल्स पिंडलियां जहां पर आपको पंफोर्टिबल लगी वहां पर आप हाथ रख सकती है दोनों कंदे एक बर में एक हाथ हटाके दोनों कंदे दोनों कंदे एक हाथ चक्रा एक बर में एक हाथ हटाके बैक हाथ चक्रा दोनों कंदे पीछे अब दीरे दीरे हाथ अठाके हाथ अठाके रेकि गौर्डन गाइड्स को ठांक्स करेंगे और में एक जह दुआ याँ जगा हाथ यिभा ईवद रहाथ तो वेल्कम बैक वंस अगें इसा फील कर रहे हैं रिफ्रेश्ट येस मैं तो ये आपने अगर कोई एक बार में कर सकता है तो एक बार में करें और दो बार में क्या है तो दो बार में कर सकते हैं जैसे आदम ने किया है तो यह हमने रोज करना एक आज तो करी लिया है और आप लोग में से कौन दूसरों को हीलिंग देना चाहते हैं कि लोग के तयार हैं लोग तो आपका जो व्यक्ति है उसको आप लिटा देंगे जिसको आप हीलिंग देना चाहते हैं उसको आप लिटा देंगे या बैठा दें करना है या नहीं तो आपके आंके बंद रहेंगी और जैसे यह है इसको बच्चे को हम healing करेंगे इसको मैं लिखा रही हुई इसको मैंने बठा दिया है और जो भी problem area जैसे थकान है या कुछ भी है तो आपने रेकी गॉर्ड गाइस को कॉल करना है और अपनी healing करने के बाद दूसरों की healing करनी है तो मैं तो खड़ी हुई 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 क्या डेमो देने के लिए बटा बैट के ही कर दो यहां पे छोड़ा space इस तरह से नहीं है कि मैं बैट सकूँ तो जेनरली आपका जो patient है आपका जो client है आपका जो family member है आप बढ़ा सकते हैं आपका जो family member है आप बढ़ा सकते हैं अपने रेकी गॉर्ड गाइस को पॉल किया अपने hands को रफ करा और अपने हाथ दस मुनर तक उसके head position पे रखके उसको healing करेंगे कि यहां पर करेंगी कंदों पर करेंगे या लेक्स में हैं तो थाइस पे कर सकते को इस तरह से आप कर सकते हो अपना अभी किसी को करना है practice अब के बास है या फिर हम इसको skip करेंज आप लोग practice करोगे गर पे बाद में आपको बताएंगे कर तो आप लोग आज जैसे हम किसी को रही हैं तो उस टाइम हम को मन में खोलना रहता है और आपकी आखे बंद होंगी और आपको मन में एफोर्मेशन कर सकते हो कि यह स्वास्थ है यह पॉजिटिव है स्वास्थ है रिलाइक्स है जो भी प्रॉब्लम है मतलब अगर डाइबिटिक है तो वो पैंक्रियास उसके स्वास्थ है लिवर का इशू है तो लिवर स्वास्थ है तो यह आप एफोर्मेशन बहुत सकते और आखे बंद रहेंगी मोस्ट इंपॉर्टन आखे बंद रहेंगी और मैं जैसे अभी हम स्वास्थ कर रहे थे कर रहे थे जो नेवल का बैक्साइड है जब उस पोजिशन पे मैं कर रही थी ना तो मुझे कंटियो बर्पिंग आ रही थी उन्ली वसी पोजिशन से नीचे गए या उपर गए तो क में क६ढें की हार ना यह जो कि ये कि all अपने कि फीलिंग ऑला रहे हो समझ में नहीं आया था यहाँ आ हक्छारह पार छ सुखे पीछ पीछ रखना है दोना लुए पीछ पीछे पीछ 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 पे नाना हम लोग में के नीचे वाला भी से Magazansлан करना है जो बैक की पोजिशन ओपीछे करनी है तो सांद्रे वाले कुटा करेना है उल्टा ना में थोरा धीरे से क्या क्या बोल रहे हो जब भी पीछे का हम लोग रेकी करेंगे पेशन को उल्टा लेके करना है ना उल्टा सीधा जैसे भी उसको कैओ को फिंदे आपको कमफर्टेबलो नहीं जैसे मसी वी मैंन जीज़े से कमफर्टेबल और शोचिक वरी किखी ठोए अब कि फिर ज़ेँ बसंसे प्रिशनสमय फारी जोगने गाइफ कि माध करम अधियृ। जाना मैंग कीमपने बार्ग करने थारी कुरेकी से एक तरह सा का magnetism patient और आपके हाथ के बीच में बॉड़ी और आपके हाथ के बीच में एक magnetism दीरे-दीरे डवलप हो जाएगा आपको बॉड़ी में पता लगने लेगा कि यहां problem है अगर patient ने बताया नहीं है तो भी जिसको हम देखी दे रहे हैं उसको आख बंद र करेंगे तो ज्यादा फाइदा रहेगा correct correct absolutely मैं चाहती हूँ आप लोग खुद अपने उसे logic आपके पास है तो answers है आपके पास तो एक चीज़ आप समझे हैं हम आखी क्यों बंद करते हैं कोई जवाब देना चाहता है कोई किसी की पास answer है आख बंद करके concentration बढ़ जाता है hmm very good और patient का भी ध्यान क्योंकि अगर आप खोलते हैं तो क्या होता है और समय मैं आपको देख रही हूँ तो मेरी आपको की रूजा आपकी तरफ बहरी है तो इस समय मैं कुछ और कर सकती हूं नहीं कर सकiph理 पर जब मेरी आखे बंद है तो यही जो उर्जा बाहर बाहर रही है वो अंदर की तरफ होती है आप समझेव एनर्जी क्योंकि हम जहां जहां जो आखे अगर हम कान से सुनते हैं कां से अगर बाहर की वास सुन रहे है तो बाहर उर्जा जा रही है, pentru कि ध्यान वहां जा रहा है प्रशा को मा जा रहा है, जहा है आपकी थॉट है वहां एनर्जी फालो करती है तब ही रात को सोते क्यों हैं? रात को आँक्हें बंद करके सोते हैं तो अपैशे आपकी बॉड़ड के अंदर जाना शुरू कर जाती है और आपके oni बंद करने का और आप के पेशेंट के भी आँके बंदानि होगी हां एक मज़़ दार चीज होती है जब आप पेशिंट को हीलिंग कर रहे होते हो तो खराटे भरने लगता है उसे नीद अच्छी आजाती है तो यह अच्छा साइन है इसमें आप परिशान ना हो जब उठेगा तो एक्दम फ्रेश और बहुत पॉस्टे तो कितने लोग आज हीलिंग करेंगे दूसरों की वेर आफन आफन अवर हाँ तो प्रॉब्लम है तो ज्यादा टाइम भी कर सकते हैं और अगर आपके पास आज समय है तो अपनी भी हीलिंग थोड़ी देर और ज्यादा कर सकते हैं आप आज हमारा परेकी वन कंप्लीट सा हो गया है आप लोग ग्रूप फिलिंग आप लोग कोई आसपास रहते हैं, आप में से कोई आसपास रहते हैं, कोई नहीं रहता आसपास, तो अगर touch healing में, अभी distant healing में तो हम करेंगे group healing, बट touch healing में अगर एक ही परिवार का दो व्यक्ति रेकी के channel है, और एक व्यक्ति के कहीं body में कुछ problem है, तो दो लोग उसकी body को touch करके healing दे सकते ह उसको हम group healing बोलते हैं, तो जैसे ममी पापा हैं, दोनों को healing आती है, बच्चा बिमार है, तो दोनों ने healing करी तो कर सकते हैं, तो जैसे बुखार वगएरा है, तो बुखार के लिए आप चकरास पर healing कर सकते हो, तो और अगर टांगों में दर्द हैं, तो सीजा टांगों पर वहां पर healing कर सकते हो तो इसका एक कोई भी फिक्स्ट नहीं है बट जो एक रूल है कि आपने थोड़ा-थोड़ा चक्रास पे कर दिया अगर आपको समझ भी नहीं आया कहां करना है तो आपने एक-एक मिना चक्रास को कवर कर लिया और फिर प्रॉब्लम एरिया को भी कर सकते हो अब लेकिन आपने जब चक्रा का जब उस दिन जो किया था चक्राइब पर फोकस करके उसका जो इफेक्ट और एलिंग और रिलेक्सेशन था वो आज जो करवाया इस से डबल था इसा मेरा परस्टनल एक्सपिरेंस सबका एक्सपिरेंस अलग-अलग होता है कोई जरूरी नहीं है की और यह भी जरूरी नहीं है जिस दिन आपको चाक्रा पे जादा अच्छा लगा उज दिन नेक्स जह हो सकता है आपको चक्रा पर अच्छी यहिलिग ने मिलिगई और किसी ने शेर करा था वैटनस तो आप यह कर सकते हो अगर आप चाहो तो 6-6 मिनाट 5-5 मिनाट अपने सेवन चक्रास पर कर सकते हो मैंने आपको दोनों टेक्निक्स दिया है जाज तर रिकमेंडेर होता है कि आप फुल बॉडी हीलिंग करिए अब आपकी चोईस है पर लेकिन रोज 21 दिन करना जरूर है तो दीपक जी आप आप दो तिन दिन अगर लगातार फुल बॉडी हीलिंग करोगे तो आपको उतना ही अच्छा लगेगा आप रेगुलर्ली करके देखिए फुल बॉडी हीलिंग ज्यादा तर सब लोग जिसके पास समय नहीं है काई लोग बहुत कंप्रेन करते हैं टाइ मैं मुझे पूछ था किसी को अगर कोई क्रॉनिक है जैसे पैरालिसिस है किसी को ऐसा कुछ है तो उसको कैसे देख रहे हैं बढून से कनेक्टे होता है और कॉन सा एक्टे है और मेरे पेशन्ट है ज़रूरी भी नहीं है कि वो पूरा ठीक हो तो रिजल्ट्स विल वेरी फ्रम पर्सन तो पर्सन जो ज्यादा क्रोणी बिमारी हैं उनमें एके जिन से तीन महीं लग सकते हैं तो आप उनके ब्रेन पोजीशन पर देंगी और पैरलेटिक कौन कौन सा एरिया उनका राइट साइड का पूरा है और बोल नहीं सकते पे नही पोजीशन थी एड की उनमें ज्यादा तर दीगे क्योंकि वहां से वह जो पूरा बॉड़ी को कंट्रोल करता है ब्रेन करता है तो ब्रेन पोजीशन पर ठोड़ा थोड़ा थोड़ा आप आप बॉड़ी को भी दे सकते हो पर लेकिन यह लंबा इलाज चलेगा यह यह लिए जो लोग प्रॉने बिमारिया इस तरह की तीन-चार लोग कम से कम उसे तीन-चार घंटे हीलिंग की जरू होता है एव्री डे तो ग्रुप हीलिंग हो उसकी और तीन-चार घंटे और फैमिली मेंबर्स दें तो जल्दी ठीक होगा जी और बताईया और कौन क्या पू इसमें मतलब स्पेसिविक कोई टाइम रखना है या कोई भी टाइम पर कर सकते हैं आप बताईये आपको क्या टाइम तूद करता है टाइम तो मैंनम ऐसा होता है न कभी यह लगता है कि यह स्लॉट में यह करेंगे सड़नली वो स्लॉट में कुछ न कुछ आ जाता है तो कभी गभी छोड़ना पड़ता है देखिए मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट यह है कि आप लोग प्रेजंट रहा करिये पूरे सेशन में क्योंकि मैंने यह तीन-चर बार रिपीट कर चुकी हूँ इस बात को कि आप कोई भी टाइम नीलिंग कर सकते हैं मौर्निंग में जिसको जो सूट करता है वो टाइम जो है वो अपना ले सकता है यह बात मैं दो दिन बार पहले पोचुकी हूँ फिर दुवारा एक बार रिपीट कर रही हूँ कि आप अपने हिसाब से अपने टाइम से जब मर्जी कर सकते हैं बट विदिन 24 आज जैसे आपने आज करा है आज समझीद 9-10 बजे हैं नेक्स 24 आज पे दूसरी बार ही लिंक जरूर कर लें जोष के साथ एक बार सब लोग बार निंग्स कर दो अपने अपने हैं तो आप लोग कल का नुभाव शेर करिये आप लोग कैसा कैसाफ का कल का दिन किसी ने healing दी, क्या करा, बताइए, जी बताइए, ब्रामी जी, बताइए, आप unmute करिए अपने आपको, कौन share करेगा, किसने healing दी है कल, बताइए, unmute करिए अपने आपको, ब्रामी जी बताइए, उनके वाज ने आपको, बताइए, बताइए, उनके वाज ने आपको, बताइए, मैंने वह अपने खुद के लिए लिया, और मुझे ऐसा लगा के कल, आपके, वह जो, आपने जो healing किया हुआ, अगर जो भी energy दे हुई होगी, तो उसकी सबसे मुझे वह जो मेरे गर्दन में जो दर्द होता है, वो कम हो गया है, और काफी सारी energy की हमारे मेरे शरीर में आ गई है, ऐसा महसूस हुआ मुझे, वाव, wonderful, very good, और बताइए, और, आपने किसी को दिया नहीं healing, जोती जी आपकोट कहना चाहते है, स्वाती जी बोलिए, स्वाती जी बोलिए, मेरी बेटी है, उसका फ्रेंड है, उसको डेंगी हुआ था, वो हॉस्पिटलाइज है, तो मैंने उसको रही दिया है, अब आज पता चले का मुझे, तो दिखिए अगर किसी को डेंगी है, तो रोज दीजी ए, एक दिन से काम नहीं चलने वाला है, मैंने कल सिखा था, तो म बढ़ा है, क्योंकि जो हस्पिटलाइज होते हैं, या जो जिनको जादा प्रॉब्रम होती है, उनको हमें जादा समय देना पड़ता है, तो अब दीजी कि उसके प्लेटलेस बढ़ रहे हैं, तो आपने टच ही लिंग दिया था, इमाजिनेशन गया कि उसके प्लेटलेस ब और कोई किसी ने हीलिंग का कुछ, मिरिकल्स आप करो ना, यूज नहीं करें आप रेकी को, ब्रामी ती आपके अवास नहीं आरी, अन्म्यूट करिए अपने आपको, आपके अवास नहीं आरी, कोई और शेयर करना चाहता है, मैं फिर सबका नाम लोंगी, आपके अवास नहीं ब्रामी जी, आम निम्यूट करना पड़ेगा, त्रिप्तीर ही आप शेयर करिये, कल का दिन कैसा रहा, क्या आपको फायदा हुआ, जो सुबह किया, उतना ही मैंने किया, पूरे दिन में नहीं हुआ, पूरा दिन कैसा भीता, वर यू फिलिंग मोर एनरजेटी, रिलेक्स्ट फिल हुआ, तो सेशन में जो हीली, इसमें तो तो नीद आती है, और पूरा दिन एनरजेटिक रहा है, राइट? हाँ, तो आज के सेशन में हम पास्ट लाइफ में जाएंगे, इसे जनम की कार्मिक चीजों को ठीक करेंगे, तो किने लोग इंट्रस्टेड है पास्ट लाइफ का ठीक करने में, तब लोगों का इंट्रस् जो के हातों को ऐसे उपर रखे बैठना है, आप लोग चोकुरे, हांशाजेशन और चोकुरे बनाएंगे हवा में, तो connect to the past life, और आपने सिर्फ audio को सुनना है, जो होगा वो होगा, इसका पहला चलन है कि आपने अपना रिलाक्स करना है, क्योंकि जब मन रिलाक्स होता है, तब ही वो देख पाता है, फिर उसके बाद शेरिंग लेंगे, फिर बॉडी हिलिंग करेंगे, तो शुरुवात कैसे करते हिलिंग की कोई बताएगा, शुएतर जी अन्म्यूट करिए, अन्म्यूट, अन्म्यूट, दोनों हाथो को रभ करके, फिर रेकी की देवी देवता को बुला के, फिर एक जगे पे, शान जगे पे बैठके, फिर चोकूरे का हर एक चक्रा पे हमको चोकूरे बनाना है, और सेहे की बनाना है, और फिर सभी जगे हमको मुजिक के साथ 6-6 मिनिट रेकी देना है अपने आपको, वो तो आप सेल फीलिंग बता रहे हो, मैं प्रप्रेशन फूछी हो कि आप शुरुवात कैसे करते हैं, सिर्फ शुरुवात बता मैं, ब्रहमीदी आपके अवाज नहीं आ रही, तो आपने पहले रेकी के देवी देवताओं को आवहान करना है, तो हॉन्शा जेशुनल सबको याद है, नहीं तो अपना निकाल लो क्योंकि हम पास से कनेक्ट करते हैं, हॉन्शा जेशुनल से, तो सब लोग इकठे चुरुवात करते हैं, कि हे रेकी के देवी देवताओं, आप महजूद रहें, ये नॉइज आ रही है, आप लोग सब लोग म्यूट पे चले जाएं, अंकित भाई सब को म्यूट पे डाल तो सब लोग प्रातना करेंगे कि रेकी के देवी देवता, आप महजूद रहें, मेरे को जो रेलेवेंट मेरा पास्ट लाइफ जो भी है, कार्मिक चीजे हैं, वो हील हो जाएं, जिन से मेरी लाइफ में ब्लॉकेजिस आ रहे हैं, तो अगर आपको पता है क्या क्या करके बड़े दिल से आवहान करना है आपका, कि रेकी गॉड्स एंड गाइज, हे रेकी के देवी देवताओं, ब्रह्मान में आप जहां भी हैं, इस समय आप आएं, मौदूद करें, मैं अपने जीवन के पुराने कर्मों को हील करने का, कोशिश कर रहा हूं, कर रही हूं, आप मौदूद रहें, और मेरे वो कर्म जो है, वो हील हो जाएं, और मेरे लिए अगर रेलेवन्ट है, तो वो मेरे को उसके विज़न आए, प्रागना करने के बाद आखीं खोलेंगे, अपने दोनों पाम्स पे अपने चोकुरे बनाना है, चोकुरे, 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 हम प्रेबरेशन के लिए बनाते हैं, ताकि हमारा जौ है, एनरजी फिल आने लगे, दिपक जी द पाँच उंगली और एक उन्गली से आप लोग जहां गल्ती करेंगे मैं आपको बता पाँगी, आप नहीं आउन करोगे तो मैं नहीं बता पाँगी क्योंकि मैं सब को वाच करी हूँ, मेरी नजर आप लोगों पर रहती है सरला जी, गीता जी, आपका ही भलाई है, उसके लिए ही बोल रही है मुझे क्योंकि आप जहां गल्ती करेंगे मैं आपको देख पाँगी, बता पाँगी अब कहां चोकुरे बिनाना है? Seven Chakras चोकुरे, चोकुरे, चोकुरे Crown Chakra Thirdai Chakra Chokuri, Chokuri, Chokuri Throat Chakra चुकुरी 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 तुरदे चक्र चुकुरी चुकुरी तुकुरी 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 एक्ते चोकुआए उना रीक्षिन में डालना है अपनी छहों दिशाऊं में अपने फ्रट durากher तोकुरी तोकुरी। साइद में अपन्य स्कुआ टूरे तोकुरी दूड़िके डान हैं पकिलत। चुकुरी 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 उपर चुकुरी चुकुरी निचे अबाउंक निचे हमें। इसंद्टाहिदा के काओ नहीं सांद्टां एस मेण जातना नहीं, दमना हमांद प्रत आधे। अब आपने आपको वीजुलाइज करिए पिरामिट के अंदर आप आप आइट पिरामिट में बंद है यह आपने तरह से पिरामिट बना लिए उसमें आप बंध है और प्रोटेक्टिड है राइट पिरामिट रूप में आ रही है और मैं उसमें एफ सेफ लेफ्ट में चुकुरी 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 राइट में चुकुरी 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 उपर चुकुरी चुकुरी नीची चुकुरी चुकुरी अब आप आवहान करेंगे परमात्मा से कि आप मुझूद रहें और मेरे को बड़े प्रेम पून मेरे पास लाइफ की कार्मी कीजों को हील करें और जो विजन जो मैं देखना चाहता हूं वो मुझे दिखाई दे जो मेरे लिए रेलेवेंट है वो दिखाई दे तो सबकी मौझूद लिए को फील करें वीजुलाइज करें जो भी आपके फ्रेवेरेट देवी देवता है वो आपके आसपास है अब आपने हवा में चोकुरे हांशाजेशनन पहले बनाना है चोकुरे कनेक्ट करने के लिए आप ये ब्रिज का काम करता है तो ब्रिज के लिए हम बनाएंगे चोकुरे हांशाजेशनन और चोकुरे हवा में तो आप अपने पास लाइट से कनेक्ट कर रहे हैं तो आप ब एक उंगली से नहीं बनाते डेल सी पांच उंगलीों से अब बिल्कुल रिलाइक्स हो के अपने हातों को अपनी लैप में रख सकते हैं लेट ना चाहे तो लेट पी सकते हैं थोड़ा नीन में ना जाएं बस यह भी हां रखी थोड़ा कॉंचिस रहना बढ़ेगा आपको कोशिश करें बैठ के ही पीछे टेक लगा ले किसी भी चेयर पे टेक लगा ले क्योंकि बैठे बैठे रहने में दिक्कत होती है तो पीछे टेक लगा के अराम से आप बैठेंगे चीर पर बैठ सकते हैं, बैट पर बैठ सकते हैं, सब लोग ready हैं, तो thumbs up show कर दीजे मेको, सब ready हैं, तो फिर हम शुरू करेंगे सब लोग thumbs up एक बार show कर दीजे मेको सब लोग ready है, नीरा जी, ये सब लोग ready है, very good, तो सब लोग ready है तो अब आपने आखी बंद करनी है, स्क्रीन शेरिंग करूंगी मैं, अन्कित भाई स्क्रीन शेरिंग का। सब आखी बंद कर लेंगी हाथों को अपने रिठाइस पर रखें, रिलाक्स करें हाथों को रivamente अन्कित रिल मुए हिएों को भाई? उिस lesson जिताए साथ तो शेरिंग करें किसको क्या महसूस हुआ, कुछ विजन आया, क्या हुआ, बताईए दीपक जी तो बहुत रिलाक्स हो गया है धीरे धीर आखे खोलेंगे, हाथ पाउं की उनिया चुलाएंगे, वापस आएंगे जी बताईएं, देल सी बात कर रहे हुं हाँ, यू बात कर रहे हैं बच्पन में गई तो वहाँ थोड़ा धुक्पी भूए था तो फिल्फेंग में सहीं पताने इसे पाना खाई नि क्या दुखता आपको बहुत सैंसिटिव थी ना तो कोई भी कोई मुझे बोल देता था तो मैं रोने लगती थी तो अंदर अंदर बहुत वह तकलिक तो वह मेरे अभी जो अभी के जीवन में भी वह उसका इंफ्लूएंस होता है अ अचिए कां सा इंसिडेंट आप में देखा बटाएंगे तो हमिलिंग कर पाएंगे कोई जो ऐसकी एसकी घलिंग करेंगी तो अच्छा रहेगा ताइए क्या इंसिडेंट आप धे रखा अपने इसिगया चाहाँ Bush Ming मेरी मम्मी ने मुझे बहुत यानि डाटा था वो पढ़ने के लिए ही था लेकिन मैं बहुत सेंसिटिव थी यानि इमोशनल बहुत थी तो मुझे मॉम कुछ भी बोलती थी ना तो बूरा बहुत लगता था आपीनचनश की प्रूग बता है टनियुस है कि मैं चार साल की बच्ची हूं और मैं पढ़ाई ने कररे ह।। मेरी मम्मी ने मुझे डाटा हुए इस तरह से ही बताएगी क्योकि वह ने इंपॉर्टन थी करने है आपको। बताएगी Бог पर दस साल की थी, मुझे वो दिखा और पढ़ाई में ही डाटा था मुझे, लेकिन उसका रिजन भी मुझे पता हुआ कि वो भी फ्रॉस्टेशन में थी, इसलिए उसने डाटा और वो मुझे बहुत बुरा लगा था, बहुत यानि मुझे मारा भी था मुझे ने बहुत जो मुझे यादा रहा हुं गमने पर अभी गई थी तो मैंने भी रिशता है की मैंने व दीवाल पर और पर लिख रहे शिजा रहा है कि मैने दीवाल पर वो पैंसिल से वो दोरा यानि ड्रॉ किया और उसमें मैं सो गई यानि मेरा मैं बस अब मर जाओं ऐसा मैंने सोचा तो हाँ आप मरना तो यह जो इंसिटेंट है ना इसका हीलिंग करने का है तो आपका ममा ममी का फोटो लेके और अपना फोटो लेके उसको दस पंदर मिनट से करना है कि मैं अपना ममी और अपना हर्ट और रिलेशन्शिप करती हूं और पास को छोड़ती हूं तो फोटो लेना है ममी का और अपना ममी का और मेरा हां फोटो लेके उसको हीलिंग भेजना है कि I let go of past यह बाकी लोगों के लिए भी है यह सिर्व मैं डर्जी से बात नही कर रहे हूं आप लोगों को भी अपने हर्ट और पेन इकठे करके रखने हैं या उनको निकालना है हम सब के होते हैं अपने पेरेंट्स के साथ टीचर के साथ तो यह काम सिर्व डेल से के साथ नहीं कर रहे हूं आप लोगों के साथ भी कर रहे हूं जिन लोगों को बच्व क्या लोग को मॉलस्टेशन होता है, बच्च्पन में, बच्चा होता है ना बड़ा वलनरेबल होता है, तो अगर इस तरह के incidents हैं, आप लोग अगर नहीं करना चाथे तो इस तरह के incidents आपको याद हैं और आपको पता था तो उस व्यक्ति का नाम लिखे और अपना नाम लिखे कि मैं हर्ड को हील कर रही हूं और उसको लेड़ो कर रही हूं तो कागस पे लिखे पूरा इंसिडेंट की मैं आपको भी माफ करती हूँ और तो प्लीज लिख लिखिए कागस पे अपना और जिस विक्ति ने आपको हर्ट करा बच्पन में उसका नाम लिखना है और लिखना है कि मैं आपको शमा करती हूँ करती हूं यह अंजाने में हुआ है जू भी हुआ है अनजाने में हुआ है और इस कागस पर चोकुरे और सेकी बनाएं यो देखे ना उसको दस मिनट रखे हीलिंग बेजिए और फील करिए कि आप दोनों हील हो रहे हैं वो कि जो कि जिसने करा है वो भी बंधन में बंधिये और आप भी बन गए तो आप दोनों करम बंधन से मुख्त हो गए हैं मैं अपने को भी मुख्त करती हूं करम बंधन से और आपको भी मुख्त करती हूं N तो अब हम लोग self feeling करेंगे 22 points पर यादे सबको तो एक घंदे के करीब लगेगा यादे 22 points eyes crown chakra तो आपन तयार हैंगे रेकी गॉद्न गाइट्स को लेट सकते हैं बैठना चाहें तो बैठ सकते हैं वह बोलेंगे न कहां पर रखना है हाथ आए मैं बोलूंगी बोलूंगी तो आपने पोजिशन लेने अपने दो रेकी गॉद्स याद करना है तो आप लोग अपने हाथों को रब करेंगे, दोनों हाथों को रब करेंगे, दोनों हाथों पर चोकुरे बनाएंगे और दोनों हाथ कप शेप में आइस पर चुरुबात करते हैं आपको पर विजुलाइज करेंगे चोकुरे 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 सेहकी सेहकी और करेंगे चोकुरे चुरुबाताओवी यावार थाम यूलाइज। करेंगे चाराइजकों अपने हाथों को रचाल सब्सक्वार चाहिएत है झाल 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 एबर में एक हाथ अठाके दोनों हाथ क्राउन चक्रा पे सर के उपर दोनों हाथ विजुलाइज करेंगे चोकुरे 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 सेथी सेथी झाल झाल खेबर में एक हाथ अठागे मरी पूर्चक्रा पेट पर चोकुरे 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 सेखी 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 अब दीरे दीरे दोनों हाथ अठाग के रेकी गौड्स और गाइड्स का थैंक्स करेंगे तो अभी बैक पुजिशन्स रहे गई हैं तो आज जब भी आपको टाइम मिलेगा बैक की पुजिशन्स करेंगे पीछे पीछ पीछ पे चोकुरे और सेखी से और पूरा वीक आपने यह सेल फीलिंग करने हैं फुल बॉड़ी की करेंगे तो अच्छा रहता है उसके बाद आ अब 21 दिन आज से काउंट कर लिजिएगा 21 दिन आपने फीलिंग करनी है वेज सिंबल सेल फीलिंग कोई कुछ पूशन चाहता है यह सर आपका सेल फीलिंग का सिहां जी दरमेंजी में मेरा एक कोश्टन है मैं नेगेटिव एनरजी नेगेटिव एमोशन्स और पीजाएख निपूशन है यह रहा जो सकता है यह सब्सक्राइब करें दो देखेंगेटिव एलव में होती है तो फूशने दर होता है वह बहें आ जाती है और अगर आपको पावर लेस्नेस फिल होती है तो पैट पे और अगर आपका कुछ लाइफे प्लेजर फिलियों हो अगर लाइफ में आपकी पूरी चीजे फूरी फिल यह पूरा सारा सेवें चक्रा जेकनेक्टेड हमने आप चक्रा ध्यान एक बार करिये उसमें भी सारा यह दे रखा है सबसे पहले इफेक्ट कोन से चक्रा पर पढ़ता दर मेंदर जी अभी मैंने आपको बताया है अभी तो बताया है कि आपका लौपका फिलिंग का इमोर्शन से आपके हाथ चेक्रा पर पढ़ेगा Seven Chakra seven Ch constras Y saving चक्रास जो है वो Impact होते हैंHH Ee adalah second न थढर क्लास आप शिक्रा meditation आप सुनेंगे ना तो आपको clear हो जाएगा हां ठीक है मैं जब past life का healing किया तभी जैसे बहुत बेचली हो रही थी हां जी ओकी हां तो मतलब बहुत जैसे heart beat वह हो रही हो बैठने का मन नहीं कर रहा था starting से अभी कैसा हो रहा है वह बीज अभी अभी नहीं है बिल्कुल वैसा तो फिर अब जो गया हो गया ना कुराना नहीं लेकर बैठें क्यों बैठें आप लोग पुराना लेकर वह तब हुआ अब कैसा हुआ इस सेशन के बाद वह बात करिए पुरानी चीज़े छोड़ दीजे ना यही तो सिखा रही हो पुराना किसी ने heart करा पुराना तकलीफ हुआ उसको लेकर बैठे हो तो आगे future में भी होने मला है जो हो गया उसको पीछे छोड़ दीजे छोड़ दीजे प्रेजेंट में आजे यह अभी अच्छा लग रहा है अभी तो पुराना भूल जाओ ना उसको डिलीट मार दो किते लोगों ने डिलीट मारा है अभी आप उसको पीछे सेशन को लेकि क्य बारी होने लगता है तो कभी सो जाए तो क्या करें भी बहुत बढ़िया है नीद आना तो बहुत ही अच्छा है रेकी में करते करते हैं अक्सर नीद आ जाती है तो यह तो रेकी के सिम्टम्स हैं कि आपको अच्छा रिसेप्टिविटी आपका सो जाईए खराटे बने कि आपको नीद आ गई है और अगर आपको लगता है कि तो आप अलाम लगा ली जाते हैं गंटे बात कि आपका नीद खुल जब बाकी एडिया आप करता है क्योंकि रेकी में नीद आना तो अच्छा सिम्टम है जैसे पेट पर रखे रखे हाथ आपके सो गए हो तो रेकी जाती रहेगी और अगर आपको लगताब सो जाते हैं तो आप बैठ के करें लेट के मत करिए क्योंकि लेट के ज्यादा जहरी रेलाक्सेशन में जाते हैं तो यह आपने एकी जिन प्रैक्टिस करना यह सब को क्लियर है फुल बॉड़ी ट्रीट्मेंट क्लियर है सब को सब नौट करके तो बताएए यस मैं तो फुल बॉड़ी ट्रीट्मेंट कहां जी ब्रिंदा जी बताएए अजिए फूशन चाहते हैं एक सब्सक्ट्राइब मेरा कि पुछना चाहती है कि अ दुट्रेट्मेंट कमेरे बहुत बैस्तों मैं नसཁमेपना पुछुन था जो आपको शोटना पूह मैं पुछलों कुछलों नहीं कि आपको तो मैं घुता हुँना घुषीदा एक से को कि बंगे करें तुमेरान अपने आपको उसके डिस कोनेंक्ट नहीं करपई घाए यह कि करेती ए सत्राया मेंक्तों मैंने प्रोड़ी में थन्सुझत तो आपको प्रोब्लम रहता है क्या तो लोग रहते हैं तो लोग रहते हैं तो आपको अगर लगता है बहुत जादा नेगिटिव लोग है यह बहुत जादा प्रॉब्लम् क्यों आपको रहते हैं जाद आता हैं आपनें लिए रेकिण तरहreiben कि एक पामी बाता के श्च वाइब को प्रॉड्टी प ли आप बंजी तो वो कभी कभी हो सकता है किसी को जिसकी और वीक होती है या फिजिकली वो वीक या इमोशनली वीक होते हैं तो दूसरे की बात आपको डिटाइज हो कि करना है कि वह ठीक बहुत जादा उसको अटैश्मेंट ने लेना क्योंकि आप इलिंग नहीं कर रहे हो तो अपने को प्रोटेक्शन करना है अपनी हीलिंग करके अपने सोलर प्रेक्शिस पे आप बंधर मिंट हीलिंग करें फिर दूसरों को दें अभी बहुत जादा हीलिंग के चक्कर में ना पढ़ें एक कि जिन पहले सेल फिलिंग में ज्यादा ध्यान दें कभी कभी दे सकते हैं दुख्रों को 15-20 मिनट तो आपको ठीक रहेगा और प्रोटेक्शन और हीलिंग खुद करके तब दूसरों को दें वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं आती है दूसरों को रिख करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती हमारे अंदर ही होती है हम बहुत अटाश्मेंट से कर रहे होते हैं या अपना नेगेटिव एनर्जी हमारे थौट्स में होते हैं अब नेक्स वीक मिलेंगे साटरड़े को और आपने यह सेल्फ लेंजिंग करनी है जरूर इसको मिस्स नहीं करना एक दिन भी अगर आपने मिस्स किया फिर से एक इस दिन करना है क्लियर है ठीक है जी मिलते हैं नेक्स वीक वन्स अगेन थाइंक्यू अलोब यूव फॉर बहुत बहुत दन्यवाद अंकित भाई का धन्यवाद हो बैठे रहते हों मैंज करते हैं हम सब को और यह जो मारा भारत योग संस्थान है इसका बहुत-बहुत धन्यवाद तो इस प्लैटफॉर्म की वज़े से हम लोग यह साथ हो पा रहे हैं और अपना भी धन्यवाद यह attitude of gratitude को रखना है अपने अधे अधे आधे अधे जी अधे अधे बाई